अच्छा, सभी लोग पहले सीधे बैठेंगे, सभी लोग सीधे बैठेंगे, जल्दी से बोलेंगे गुड आफ्टरनून। जो जो बच्चा आज नहाया है, ब्रश करके आया, एक प्यारी सी स्माइल देगा। जिसने स्माइल नहीं दी समझ जाना, सेफ रहिए, ठीक है, सावधान रहिए, सतर्क रहिए। अच्छा, आप मुझे जल्दी से बताओ, खाना हुआ सभी का? कौन कौन बच्चा खाना नहीं खाया क्लास में? कोई झूठ नहीं बोलता है। Who did not have food? हाँ, अभी नहीं खाया, उसके पहले खाया था। क्लास का मतलब क्लास में नहीं रहे, बाहर खाया क्या? क्यों नहीं खाना खाया? अच्छा अच्छा, मेरी एक बात सुन लेना, खाली पेट समझ में नहीं आता है चीजें, तो इसके लिए खाना खाना, बिना खाए खाना खाए कोई नहीं आएगा क्लास में। खाना हल्का खाने का। और दूसरी चीज क्या बे, खाना खाने के बाद के लेक्चर में तुमको पता है क्या होता है, तो ये बाबा सोने नहीं देता है, तो सभी लोग सीधे बैठेंगे। मेरा अरे बेस्ट है एकदम। आ, मेरा लंदन वाला घर है क्या? तुम्हें पता है कि कल पूजा मैम को बताना मेरा घर कहाँ पे है, बताओगे आप? मैं बता रहा हूँ ना तुझे घर कहाँ है। है घर, घर क्यों नहीं, बहुत सारे घर है मेरे, मतलब इतने सारे घर है कि पूछो मत। तो घर है तुम्हारे दिलों में, तो बता देना घर के क्या कमी है सालो, घर बहुत सारे हैं, ठीक है। तो चलो सुनते हैं राजा बेटा जी, अभी हम कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। कल
सर लंदन वाले घरों के बारे में टैक्स के बारे में बोल।
अच्छा हाँ है घर, बट लंदन के लोगों के भी दिलों में रहता हूं, तो मैम बोलती है कि ठीक है। अरे सुनो ना, अभी क्या टैक्स, क्या टैक्स वहां के इस पर भरता हूँ? ये ऐसे घर होते हैं जिस पर मैं कोई टैक्स नहीं भरता हूँ, है कि नहीं है? हाँ, पूरी तरीके से एग्जाम्प्ट है ये। क्या बोला, दिल टैक्स? <laughs> अरे जब, अ, क्या बोलते हो, ये तुम्हारे टाइम में चालू है सब, हमारे टाइम में ऐसा कुछ नहीं था, प्रेम प्रेम होता था। <laughs> क्या बोला था? ऐशु, मैं वो बोलते नहीं आ रहा है। और फिर भाभी आ गए। और बढ़िया सुंदर टिका हुआ है बेटा, बहुत बढ़िया। तो मैं आप सभी लोगों को ये बता रहा था कि राजा बेटा जी कल हमने शुरू किया था एडवांस्ड अकाउंट्स के कुछ बेसिक्स कॉन्सेप्ट्स को समझने के लिए जो फाउंडेशन के बेसिस पर थे, और उन बेसिक कॉन्सेप्ट्स में हमने ये देखा था कि कुछ एंट्रीज हमें आती है क्या। सो, जैसे हमने कैपिटल इंट्रोड्यूस की एंट्री देखी, एग्रीड? सो कैपिटल इंट्रोड्यूस की एंट्री मैंने बताई थी बेटा जी, cash to capital, it can also become what? Bank to capital, it can also become asset to capital. फिर बेटा जी purchase goods, purchase of goods can be for cash as well as credit. What is the entry for purchase of goods for cash? Purchases to cash and purchases to creditors. Sold goods, the entry is what? Cash to sales, or my dear friend, if it is for credit, the entry is what? Debtors to sales. Do you all agree? Now drawing, बेटा जी एंट्री क्या आएगी? Drawings to purchases if it is for goods. ये उधर है भाई, वो एक बात सुन लो हाँ भाई, क्लास में कुछ चीजों में बहुत सिंसियर हुआ, फोन पर बात करना नहीं, ठीक है, क्योंकि तेरे आजू बाजू वाले डिस्टर्ब हो रहे, पैसे उन्होंने भी दिए, प्लीज। मतलब फिर मैं बोलूँगा तुमको लगता है कि फिर मैं एरोगेंट है, एरोगेंट की बात नहीं, क्लास में आकर ऐसा। तो क्या अंडे डाल रहा था क्या उधर? हाँ ठीक है, अभी टेंशन मत ले, बैठ जा। अरे आगे से इस चीज का ध्यान रखना भाई, हीरोगिरी क्लास के बाहर शांत। नहीं, बेसिकली मुझे खुश रहना ज्यादा पसंद है, बट सो बेटा ड्राइंग ऑफ गुड्स की एंट्री क्या होगी? ड्राइंग्स टू परचेसेस, और दूसरा क्या आएगा? ड्राइंग्स टू कैश, और तीसरा वाला आएगा ड्राइंग टू बैंक अगर वो चेक से हुआ है तो। बेटा रिसीव्ड इनकम एंट्री क्या होगी? कैश टू इनकम। अगर मान लो अक्रूड इनकम है, मतलब रिसीवेबल है, तो एंट्री क्या होगी? अक्रूड इनकम टू इनकम। मैंने इसकी ट्रिक बताई थी कल आपको कि अक्रूड इनकम को होता है डेबिट बैलेंस, तो उसको डेबिट दे दो एंड क्रेडिट व्हाट? इनकम। और सिमिलरली बेटा जी अगर हम बोल रहे हैं इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, तो income received in advance is a liability, entry होगी income to income received in advance. Agreed? रसगुल्ले बच्चों पेड एक्सपेंसेस, एंट्री क्या थी? Expenses to cash oblique bank. और अगर प्रीपेड एक्सपेंस है तो प्रीपेड एक्सपेंस टू एक्सपेंस, और अगर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है तो एंट्री आएगी expense to outstanding expense. Say yes. Alright, received cash from debtors, what is the entry? Cash bank to debtors. Agreed? बेटा जी एक बार बैड डेट्स की एंट्री बता दो। Bad debts to debtors, discount allowed की एंट्री बता दो। डिस्काउंट अलाउड टू डेटर्स, पक्का? जो भी एक्सपेंस होगा उसको डेबिट बैलेंस होगा और हम क्रेडिट कर देंगे डेटर्स को। तो डेटर्स से जब पैसा नहीं आएगा तो हम डेटर्स को डेबिट कर, ए, डेटर्स को क्रेडिट कर देंगे और एक्सपेंस को क्या कर देंगे? Debit. Paid to creditors, what is the entry? Creditors to cash oblique bank. Say yes. राजा बेटा जी फिर नेक्स्ट आइटम आया common debt settled, what is the entry?
Creditors to debtors. ए हाँ, इसी कहीं गड़बड़ है यार, गर्मी हो रही है, कुछ गड़बड़ है इसी में, प्लीज करवा दो अभी। डिस्काउंट अलाउड ये तो हो गया बेटा। Purchase of plant and machinery, what is the entry? Plant and machinery to cash, और अगर उधार के रहा तो क्या होगा? Plant and machinery to creditors भी बोल सकते हो, और अगर अगेन शेयर कैपिटल होगा तो एंट्री क्या होगी? Plant and machinery to share capital to securities premium. बेटा इश्यू ऑफ शेयर्स के बारे में हमने बात करी थी। इश्यू ऑफ शेयर्स दो प्रकार हो सकते हैं, तो क्या हो सकता है? Cash oblique bank to equity share capital अगर एट पार रहा, और दूसरी एंट्री होती है cash oblique bank to equity share capital to securities premium. Okay, yes. Now dear students, today what are we gonna do is we are gonna deal with, या ना, ठीक है। So now what are we gonna do is we are gonna learn the basic topic from cafoundation, and it was called as what, you know, issue of shares. Issue of shares हम इस तरीके से पढ़ेंगे कि जैसे हमने पढ़ा नहीं है इसके पहले, राइट right? थोड़ा समय जाएगा, तो जिन बच्चों को ज्यादा अच्छा स्कोर आया और जिन्होंने टॉपिक किया नाराज मत होना, क्योंकि टॉपिक का बेस बनेगा आगे जाके कंपनी फाइनल अकाउंट में पूरा। तो मैं इसके कोई नोट्स नहीं दे रहा हूं क्योंकि हम इस बंधन में नहीं रहेंगे कि हमें इतने क्वेश्चंस करने ही है। अगर जल्दी समझ में आ गया तो will quit this topic जल्दी, बट अगर मान लो समय लग रहा होगा तो maybe you know if number of question has to be increase will increase it. Is that okay? So हमें क्या करना होगा जब शुरुआत करनी है कंपनी फाइनल अकाउंट के रिलेटेड, क्योंकि इंटरमीडिएट के एडवांस अकाउंट्स टॉपिक में सारी की सारी चीजें अब रिवॉल्व होगी कंपनी के पास। मतलब आप देखो आपके पास पार्टनरशिप का एक भी टॉपिक नहीं है अब, you don't have even a single topic of partnership. जबरदस्ती पढ़ा दिया फाउंडेशन में, बच्चे बच गए, जोक नहीं करे। <laughs> पार्टनरशिप का एक भी क्वेश्चन, मतलब एक भी चैप्टर नहीं है। तो जो भी है सारे टॉपिक्स, तो let me give you a brief of the topic names. Company final account है, अमालगमेशन ऑफ कंपनीज है, कंसोलिडेशन ऑफ फाइनल अकाउंट्स है या कंसोलिडेशन है, ये भी कंपनी का ही है। इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन है, ये भी कंपनी का ही है। बायबैक ऑफ शेयर्स, ये भी किसका है? कंपनी का ही। तो कंपनी के अंदर सबसे बेसिक जो चीज है वो क्या है? शेयर्स। तो आज हम क्या करेंगे कि शेयर्स क्या होता है इसके बारे में पूरा विस्तार से समझेंगे। शेयर्स को समझने के बाद में नेक्स्ट स्टेप पर जाएंगे कि वो कैसे कैसे इश्यू होते हैं, फिर अंडर सब्सक्रिप्शन क्या होता है, ओवर सब्सक्रिप्शन क्या होता है, फुल सब्सक्रिप्शन क्या होता है। फिर ये समझेंगे कि अगर शेयर फोरफिट होते हैं तो कैसे होते हैं, री इश्यू होते हैं तो कैसे होते हैं, प्रेफरेंस शेयर्स क्या होते हैं, यस और नो, और उसका प्रेजेंटेशन बैलेंस शीट में कैसे होता है, ये सब चीजों पर काम करेंगे। Is that okay? तो मैं क्लास में एक पहले फीडबैक लेना चाहूंगा आप सभी लोगों से। आप में से कितने बच्चों को कंपनी फाइनल अकाउंट में या कंपनी अकाउंट्स आता है?
ठीक है, कितने बच्चों को लगता है कि ये होना चाहिए? ऑनलाइन वाला तुम भी बोल सकते हो नहीं, ये कंपनी अकाउंट्स होना चाहिए अभी, कि जिसके अंदर मैं शेयर कैपिटल के बारे में सब चीजें बता दूँ। ठीक है, और कितने बच्चों को ये पता है कि राजा बेटा जी प्रेजेंटेशन ऑफ शेयर फॉरफीचर कहाँ होगा? शेयर फॉरफीचर कहाँ दिखाया जाएगा? एप्लीकेशन मनी पेंडिंग अलॉटमेंट कहाँ दिखाया जाएगा? तो बेटा जी मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी ऐसा स्कोप नहीं छोड़ते कि कहीं कुछ मिसमैच हो जाए, तो पूरा डिटेल में अच्छे से कर लेते हैं। और दूसरी चीज़ क्या, ऐसा हो सकता है कि शायद आपको लगे कि आपको ये आता है, तब तक थोड़ा पेशेंस बनाए रखना, क्योंकि इसमें नुकसान कुछ नहीं हो सकता, होएगा तो फायदा ही हो सकता है। और मुझे ये पता नहीं चल सकता ना कि आपको कौन सा एरिया नहीं आता है, तो गड़बड़ ना हो, इसीलिए हम बराबर से करेंगे। इसीलिए मैंने इसका कोई क्वेश्चन बैंक नहीं दिया कि मुझे उतना ही पढ़ाना है जितने की जरूरत होगी। अगर आपको मुझे लग गया कि आप कंफर्टेबल हो गए, will move on to the next step. Is that okay? Yes. So boys and girls, पहला स्टेप होता है, प्रत्येक बिजनेस को लगता है कैपिटल। एग्रीड? एक कंपनी के केस में इस कैपिटल को हम दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। पहला वाला होता है इक्विटी शेयर कैपिटल, ओके, और दूसरा वाला होता है प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। अगर आप मेरी बात समझो तो रियल लाइफ में प्रेफरेंस शेयर कैपिटल इतना पॉपुलर नहीं है, जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है वो है इक्विटी शेयर कैपिटल। तो पहला मुद्दा यह समझ जाइए कि जो व्यक्ति या जो कंपनी शेयर इशू करती है, एक इश्यूअर रहेगा और एक खरीदने वाला रहेगा। Is that okay? सो मैं ऐसा बोल रहा हूं कि एक कंपनी है, इसको पैसे की जरूरत है, ये शेयर इशू करेगी बेटा, किसको इशू करेगी? पब्लिक को। बोलो हाँ या ना? रसगुल्ले बच्चों, पब्लिक जो खरीदेगी, खरीदार, हम्म, खरीदार, ये मेरी इंग्लिश बेकार है, ये इंग्लिश क्या हिंदी भी बेकार है लिखने में, तो ये लिख देता खरीदार। खरीदार फॉलो करेगा एएस थर्टीन इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग से एस। और जो इशू कर रही है वो कंपनी क्या करेगी? राजा बेटा जी, जो कंपनी इशू कर रही है वो फॉलो करेगी। यहाँ पे अभी जो मैं एंट्री सिखाऊँगा कंपनी फाइनल अकाउंट के, entries as per companies act. बोलो हाँ। तो इसके लिए कोई स्टैंडर्ड है क्या? इसके लिए कोई स्टैंडर्ड नहीं है। तो अभी हम जो पढ़ रहे हैं वो किसके बुक्स में पढ़ रहे हैं? कंपनी के बुक्स में। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये खरीदार एक दूसरे के बीच में खरीदना बेचना चालू कर देते हैं, राइट? तो ये स्टॉक मार्केट हो गया फॉर एग्जाम्पल। तो स्टॉक मार्केट में जब एक दूसरे के साथ खरीदना बेचना चालू किया तो ये भी कौन सा हुआ? एएस थर्टीन। जब भी एक शेयर होल्डर दूसरे शेयर होल्डर को शेयर बेचता है, खरीदता है, वो पैसा कंपनी को नहीं मिलता है। कई बार बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर शेयर मार्केट में जो ट्रेडिंग हो रहे हैं उसके पैसे किसको मिल रहे हैं? कंपनी को नहीं मिल रहे हैं।
कंपनी शुरुआत, अभी आप शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करते हो तो पैसे किसको मिल रहे? कंपनी को। किसको मिल रहे? तुम्हारा जैसे कोई एक इन्वेस्टर उसने बेचा, सीधा बैठ, सीधा बैठ, सीधा बैठ, सीधा, सीधा, हाँ रीढ़ की हड्डी सीधी, तू नहीं रे, इधर हाथ रखना अलाउड नहीं सर। अरे ऐसे फिर नींद आ जाती रे। तो एक शेयर होल्डर ने दूसरे शेयर होल्डर को बेचा किया तो कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हिट होगा? AS 13। स्टॉक मार्केट में जब आप डील करोगे तो कौन सा स्टैंडर्ड आप डील करोगे? AS 13। कंपनी को जो पैसा मिलता है ये रेयर सिनेरियो है, it happens once in a life time और सेकंड और तीन time in a life of a company. Reliance Industries को पैसा कब मिला था? जब शुरुआत में कंपनी बनी थी तब पैसा मिला था, या जब आईपीओ आया था तब? यस और नो? आईपीओ आया था तब मिला था पैसा, यस और नो? सो राजा बेटा जी, आप सभी लोगों को इसके बारे में विस्तार से चर्चा होगी जब आप कंपनी फाइनल अकाउंट में जाएँगे, कंपनी लॉ में जाएँगे, वहाँ पर आपको अंकिता मैम इनके बारे में बताएँगी। अभी के लिए आपको क्या समझा? मैं आपको जो पढ़ा रहा हूँ वो कंपनी जब शेयर इशू करती है फर्स्ट टाइम, तब कंपनी अपने बुक्स में क्या एंट्री करती है, ये, ये रेयर सिनेरियो है रियल लाइफ में, ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? एक कंपनी की लाइफ में कंपनी पैसा कब रेज करेगी? एक दो तीन चार बार, यस और नो? पक्का? तो जल्दी से बताओ हम किसके बुक्स में एंट्री सीख रहे हैं? और जब तुम उस शेयर्स को खरीद लोगे तो तुम कौन बनोगे? इन्वेस्टर। और इन्वेस्टर जब खरीदना बेचना करता है तो उसके लिए कौन सा एएस अप्लाई होता है? AS 13। जब कभी भी हम शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करेंगे तो उस केस में क्या पैसा कंपनी को मिलता है? क्या पैसा किसको मिलता है? एक इन्वेस्टर से दूसरे इन्वेस्टर को, से यस और नो? सो जब हम बोलते हैं कि फॉरेन इन्वेस्टर आए तो वो शेयर मार्केट में जब इन्वेस्ट करते हैं तो दूसरे किसी से खरीदते हैं, कंपनी बेचती नहीं है, कंपनी एक बार ही बेच देती है, and then they start trading there. किसी को स्टॉक मार्केट की स्टोरी सुननी है? स्टॉक मार्केट होता क्या है, कोई बताएगा इधर? Anyone knows why stock market was invented? I tell you what, stock market is a जुआ। सर जी, अब मैं शुरू कर चुका हूँ lecture, I think will do it in the break, so shall I give you the time? ये ब्रेक कब चाहिए तुमको? अभी अभी भाले पर बैठना पड़ता थोड़ी देर, फिर ब्रेक मिल जाता ना। आप हो नीचे ऑफिस में? I will call you, okay, thank you. देवा देवा पांडुरंगा, ये अपन किधर थे? अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि स्टॉक मार्केट कैसे बना, पता होना चाहिए यार। मैं आपको बता दूं, स्टॉक मार्केट गैम्बलिंग है। हाँ, क्यों गैम्बलिंग नहीं? गैम्बलिंग है नहीं, फिर स्टॉक गैम्बलिंग नहीं है, क्या है फिर?
पूरा देश ही उसी पे चलता है ना सर, गैम्बलिंग कैसे?
अरे चलने दे रे बाबू, पर है गैम्बलिंग, चलता रहेगा बट है गैम्बलिंग। तुम क्यों खरीदते हो शेयर? भाव ऊपर जाएगा, तुमको घंटा क्या समझ में आता है? तुम तुक्का लगा रहे हैं। एक एग्जाम्पल, ठीक है, अभी टेक्निकल एनालिसिस आ गया, ये आ गया, वो आ गया, तुम दावे के साथ बोल सकते हो कि वो प्राइस ऊपर ही जाएगी फंडामेंटल के हिसाब से किया तो? नहीं, तुम दावे के साथ बोल सकते हो कि नहीं बोल सकते? तो सपोज मैं मान लो कि इधर कुछ हो गया प्रॉब्लम, तो प्राइस ऊपर जाएगी, नीचे जाएगी, नीचे जा सकती है, यस और नो? कुछ रीजन नहीं भी रहा तो भी प्राइस नीचे जा सकती है, यस और नो?
सर ऐसे तो अपन लैंड भी खरीदते हैं तो ऐसा जरूरी थोड़ी ना है कि हर बार प्राइस ऊपर ही जाएगी, नीचे भी आ सकती है।
वो मार्केट सेंटिमेंट की बात सर सही रही, मैं स्वीकार करता हूँ, बट चलो गैम्बलिंग वर्ड को थोड़ा सा साइड में निकाल लेते हैं, ठीक है, अगर आपको इतना ज्यादा चोट पहुँच रही है तो। बट अगर मैं ये बताऊँ कि क्रिकेट में पैसा लगाया, उसको बेटिंग बोलते हैं, सट्टा बोलते हैं, बट मैं बोलता विराट कोहली को आप जानते कि नहीं, फंडामेंटल स्ट्रांग है, टेक्निकल एनालिसिस भी करता है, मैं बराबर बोल रहा है, मैं क्या गलत बोल रहा है? जब मैं ऐसा बोलेगा तो तुम बोलेंगे नहीं वो सट्टा है, तो फिर मेरे को समझाओ ये सट्टा क्यों नहीं है? तुम कंपनी के बाहर है, तुम कंपनी के बाहर से जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आ रहे हैं उसके बेसिस पर इन्वेस्ट कर रहे हैं, मैं विराट कोहली के अभी तक के रिकॉर्ड के बेसिस पर उस पर इन्वेस्ट कर रहा हूँ, मुझे रोका क्यों जा रहा है? मैं सही कह रहा हूँ। तो मैं वर्ड गैम्बलिंग से तकलीफ थी, मैंने साइड में निकाल दिया। तो पहले आज थोड़ा सा स्टॉक मार्केट के बारे में भी समझ लेते, होता क्या है बेटा। भारत की पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था डिपेंड करती है कि भारत में कितना पैसा लगता है निर्माण में। अब जैसे आप आज की तारीख में पुणे में देखते हो तो मेट्रो बन रही है, राइट? अगर आप ध्यान से उसकी लाइन पढ़ोगे तो पूनो, पुणे मेट्रो लिमिटेड, आगे लिमिटेड वर्ड आता है। अगर आप किसी एयरपोर्ट पे जाते हो तो एयरपोर्ट को कौन चला रहा है, उसके आगे नाम आता है कंपनी। भारत में हर छोटे-छोटे व्यक्ति, आप में से इधर बैठे हुए कितने बच्चों की माता-पिता की कंपनी है, लिमिटेड, प्राइवेट लिमिटेड, ऐसे कितने लोगों की है? तो आपने देखे हाथ मुश्किल से दस एक के आसपास हाथ ऊपर हुए। बात पहुँची आप तक? बट आपको मैं एक बात बता दूँ कि बाकी के लोग प्रोपराइटर और कौन रहेंगे, पार्टनरशिप फर्म्स इसमें व्यवसाय कर रहे होंगे। बेटा पार्टनरशिप और प्रोपराइटरशिप की प्रॉब्लम यह है कि एक व्यक्ति पैसा लगाएगा तो कितना लगाएगा, तो उसको जरूरत पड़ती है कि जो छोटे-छोटे घरों में जो छोटी-छोटी सेविंग्स है वो पूरी की पूरी सेविंग्स अगर हम मोबिलाइज कर सके, अगर उससे कुछ निर्माण कर सके, तो राजा बेटा जी हमारे यहाँ पर ग्रोथ चलने लगेगी। एग्रीड? अब रोड्स बनाना है तो भारत में आज आप देखते होंगे तो रोड्स बनाते कई सारी प्राइवेट कंपनी बनाती है और उसको ऑपरेट करती है। कंपनी शब्द यूज किया मैंने, एग्रीड? अब रोड्स अच्छे बनते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन अच्छा हो गया, ट्रांसपोर्टेशन अच्छा बन गया तो हम दूर दराज के एरिया में भी इकोनॉमिक सेंटर्स बना पा रहे हैं। अभी बनाने के लिए बहुत पैसा लगता है और इकोनॉमिक्स में कॉन्सेप्ट है which is called as mobilisation of savings. What is the concept I use?
अब मोबिलाइजेशन ऑफ सेविंग्स है, तो सेविंग्स हुआ तो क्या हुआ कि उन्होंने कहा कि आप आकर इस कंपनी में निवेश करिए, इन्वेस्ट करिए, राइट। अब कंपनी में आकर निवेश करिए, ठीक है। एक काम करते हैं, हम किसी को खड़ा कर लेते हैं। संतोष तू ही आ जा, जल्दी से आ जा, लास्ट टाइम आ जा। मैं संतोष को कुछ चीजें पूछूँगा और देखते हैं ये निवेश करने को तैयार है कि नहीं है। समझ में आया? तुम सभी लोग मुझे रोक देना अगर मैं कुछ गलत बात करूँ तो। संतोष माइक किधर है? माइक किधर है? मैं अगर कुछ गलत बोलूं तो मुझे रोक देना, पक्का? बेस्ट है। सो, संतोष इधर खड़ा है और मैं कंपनी हूँ। मैं इसको बोल रहा हूँ कि मुझे पैसे दे संतोष और मैं तुझे रिच बना दूँगा, ठीक है। तुम पैसे देना चाहोगे? जो भी तुम्हारे पास रुपए देना चाहोगे कि नहीं देना चाहोगे? आगे की बात आगे बढ़ेगी, जल्दी जल्दी, हाँ या ना?
देना चाहूँगा।
देना चाहेगा, ठीक है। सो, बच्चों अब आप सभी लोगों को बताना, फिर मैं अभी इसको कुछ जो जो चीजें बता रहा हूँ वो सच है या नहीं है मुझे बता देना, ठीक है। सो, मैं इसको बोल रहा हूँ कि मैं तेरे को रिच बना दूँगा, तू मुझे पैसा दे, बट मैं ये गारंटी लिखकर नहीं दे रहा तुझे कि तुझे हर साल मुनाफा कमाकर तुझे बांटूँगा। सच बोल रहा हूँ कि झूठ बोल रहा हूँ? मतलब संतोष तेरी भाषा में बोलूं तो मैं ये तेरे को बिल्कुल भी लिखकर नहीं दे रहा हूँ गारंटी कि तेरे को तेरा जो पैसा है उसके ऊपर मैं तेरे को रिटर्न्स दूँगा। I can not give it in writing. जैसे तू बैंक में एफडी करने के लिए जाएगा ना तो बोलेंगे दस परसेंट देंगे तो देंगे, मैं लिखकर नहीं दे रहा, मैं शायद दूँ, मैं शायद ना भी दूँ, हाँ है ना। मेरे पर तू कुछ नहीं कर सकता, कोई केस नहीं कर सकता कि तू मेरे को पैसे दे, इसका इतना रिटर्न दे, दस टका ब्याज दे, बारह टका ब्याज दे, कुछ नहीं। मैं तुम्हें और एक चीज बता रहा हूँ कि जो तुमने मुझे पैसा दिया है मैं ये तुम्हें रिटर्न करूँगा जब मेरी कंपनी बंद हो जाएगी। सौ साल बाद बंद होगी तो सौ साल बाद, दस साल बाद बंद हुई तो दस साल बाद, पंद्रह साल बाद बंद हुई तो पंद्रह साल बाद, जब भी। अब बताओ मुझे, तुम मुझे पैसा देना चाहोगे क्या?
नहीं।
संतोष जैसा आदमी बोल रहा है नहीं। तुम्हारी क्या पढ़ाई लिखाई हुई है? ये आठवीं पास से बोल रहा है, तो तुम मुझे बताओ ये सही बोल रहा है गलत बोल रहा है? आशा करता हूँ कि आपके जहन में भी बात पहुँची। मतलब हम एक ही ऐसी दुविधा में फंसे कि जहाँ पर पैसा तो मिलना चाहिए कंपनी को, क्योंकि कंपनी निर्माण का काम करती है और आप सभी लोगों का पैसा मोबिलाइज होना चाहिए। जब पैसा घूमेगा, अर्थव्यवस्था घूमेगी, तब पैसा बनेगा, लोगों को भी पैसे मिलते रहेंगे। यस और नो? जॉब एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करना है तो कंपनीज आर रिक्वायर्ड। इंफोसिस जैसी कंपनी जरूरत थी, बट इंफोसिस के अगर हम स्टोरी जाके पढ़े तो उनके पास क्या ही पैसा था, नारायण मूर्ति के पास क्या पैसा था? जब लोगों से पैसा रेज किया तब जाके वो कंपनी बनी। यस और नो? बट उन्होंने प्रॉमिस क्या किया था? डिविडेंड देंगे कि नहीं देंगे, गारंटी नहीं। दूसरा क्या बोला, पैसा कब मिलेगा? जब कंपनी बंद होगी, ऐसा मैनी कंपनीज एक्ट बोलती है। तो क्या ये लोग एड़े हैं जिसको हम ये बात बोल रहे हैं? इसीलिए एक ऐसी अर्थव्यवस्था या ऐसा एक जुगा, क्या बोलते हैं, जगह बनाई गई जहाँ पर जो ये खरीदेगा उसमें ट्रेडिंग होगी।
कंपनी को जो पैसा मिलना था वो मिल चुका पहले ही। अब ये आदमी को छोड़कर एक कंपनी चली गई और ये है स्टॉक मार्केट में, और स्टॉक मार्केट में इसके जैसे और भी लोग हैं। देखी होगी मूवी गुरु, वहाँ पर कंपनियाँ नहीं थी, वहाँ पर ब्रोकर थे, और ब्रोकर क्या कर रहे थे, ऐसा ऐसा बोल रहे थे ना, वो कौन सी मूवी थी यार, गुरु नहीं, क्या नाम, हर्षद मेहता, राइट। तो उसके अंदर वो खड़े, वो एजेंट थे और कंपनी के शेयर्स बेच रहे थे, कंपनी नहीं थी। तो पैसा कैसे मिल रहा था, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति, दूसरे व्यक्ति से इस व्यक्ति को। वहाँ पर एएस थर्टीन ट्रिगर हो गया। और अभी जो चल रहा है वो क्या चल रहा है बेटा जी, कंपनी फाइनल अकाउंट, जिसमें जब पैसा मिलेगा तो किसको मिलेगा, कंपनी को। क्या अब हम ऐसी कोई भी गलत बात करेंगे क्या मार्केट में कि अगर स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हो तो पैसा किसको मिल रहा है, कंपनी को। आ, पैसा किसको मिल रहा है, इन्वेस्टर को। तो मतलब मैं इधर से चला जाऊँगा और तुम्हारे जैसे बहुत सारे इन्वेस्टर आ जाएँगे, तुम जब एक दूसरे से खरीदी करोगे, so that is AS thirteen investment account. Is that okay? So stock market क्यों बना पता चला क्या? नहीं तो कंपनीज को लोग कोई पैसा ही नहीं देते। और अगर कंपनी को ये बोल देते ना कि तुमको पैसा रिटर्न करना है, तो कंपनी की बैंड बन जाती, क्योंकि कंपनी को बनने में अवधि लगती है, समय लगता है। So they will not be able to pay in a fixed determined manner, yes और no, but they will be able to pay you slow and steadily in form of dividends, in form of buyback, in form of bonus shares. धीरे धीरे आप तक पैसा पहुंचाते रहेंगे, बट उनके ऊपर कोई बंधन नहीं डाल सकते हम। सही है sir? No? Yes, thank you so much. ये जब भी आपको ऐसा डाउट आए तो समझ लेना, जिस किसी दिन आप भी व्यवसाय करोगे तब आपको भी ऐसे ही होगा। Uh, if we are okay, shall we proceed ahead? ए बेटा ये लिख लिया क्या? जल्दी जल्दी लिखो। The big bull, yes. Stock market works on news rather than fundamentals. क्या बात है सर, हम गैम्बलिंग करते हैं जिनको नॉलेज नहीं, बट आपके लिए तो, आपके लिए नहीं बोल सकते। हेड़ा है क्या? ऐसा कुछ नहीं सर, मेरा पार्टनरशिप बहुत अच्छा था, मेरा तो बैलेंस शीट बट मैच नहीं हुआ था एग्जाम में, बच गया अभी <laughs> आ गया इंटर में। ए ऑनलाइन के रसगुल्लो, ढेर सारा प्यार। ऑनलाइन के बच्चों हमेशा तैयार होकर बैठने का है, अपॉर्चुनिटी कब भी कैसे भी आ सकती है। सीए के बच्चों पढ़ाई करते हो, इधर सब बच्चे नहा धो के तैयार होके आते हैं। शॉर्टकट में लिख दो अभी, ओके।
नायका की स्टोरी किसको पता है? नायका
आईपीओ में बैठ
आईपीओ में बैंड बज गई। पेटीएम के बारे में किसको पता है? अच्छा, आप में इतने योद्धाज लोग बैठे हुए हैं, स्टार्टअप्स में आप इन्वेस्ट करने की इच्छा रखते होंगे। कितने लोग स्टार्टअप्स में इन्वेस्ट करने की इच्छा रखते हैं? आई शपथ कोई क्वेश्चन नहीं पूछूँगा, सिर्फ देखना चाहता हूँ। नहीं, आईपीओ नहीं, मतलब स्टार्टअप शुरू करना चाहते हो, खुद का स्टार्टअप शुरू करना चाहते हो। वाह, थोड़ा सा अगर एक प्रश्न पूछ लूँ, किसी को उठा के नहीं पूछूँगा, सॉरी यार। अच्छा नहीं पूछू, ऑनलाइन वाला तुम अगर करना चाहते हो तो तुम मुझे बताओ कि कैसे स्टार्टअप शुरू होता होगा। आइडिया आ गई रे, आइडिया आ गई, धंधा भी चालू हो गया। आइडिया ये आई मेरे को आज, इतनी भारी आइडिया कि ऐसा पानी बनाऊँ जिसको पीने के बाद में वापस तीन दिन तक प्यास ही नहीं लगे और वो पानी पूरा पोषण दे। आइडिया आई है, प्लीज डोंट बी नॉनसेंस। तुम करोगे तो तुम्हारी आइडिया, मैं करूँगा तो मेरी आइडिया नहीं। आइडिया आई है, बहुत जोरदार आई है, बहुत जोरदार से आइडिया निकली बाहर, अभी के अभी निकली और मैं निकालने वाला हूँ इसको और करने वाला हूँ और मेरे पास पैसा भी है, मैं करूँगा। अच्छा बताओ, अगर ये आइडिया सक्सेसफुल हो गई, पैसा कमाऊँगा कि नहीं कमाऊँगा? मैं पूरा डोरेमोन देखता हूँ, वहाँ से और एक आइडिया आई है मुझे कि ऐसा सिर पर कुछ लगाएँगे और उसको लगाने के बाद में मैं उड़ सकता हूँ। आई है मुझे आइडिया। तो मैं समझ गया कि आइडिया से स्टार्टअप शुरू होता है, बट यार उस आइडिया के साथ और भी कुछ होना चाहिए, ये मैं पूछ रहा था। क्योंकि आइडिया देखो, अभी मुझे बैठे बैठे दो आइडिया आ गई। Absolutely right, you will require funds. So शुरुआत में एक व्यक्ति काम करता है एक प्रोटोटाइप बना के और उसको पैसा चाहिए होता है। सो, पैसा देते वक्त शुरुआत में उसके घर वाले दे देते हैं, थोड़ा सा पैसा वो अपनी सेविंग से लगा देता है। जब भी हम किसी स्टार्टअप के बारे में सुनते हैं तो ऐसे ही सुनने को मिलता है। फिर उसके बाद में वो अगर डायरेक्टली पब्लिक के पास चला जाए तो पब्लिक उसको पैसा नहीं देती है। फिर ऐसे कुछ लोग होते हैं जो इस प्रोटोटाइप को समझते हैं और उनका काम ही ये होता है कि वो प्रोटोटाइप को समझते हैं और देखते हैं कि भाई साहब ये कैसा है स्टार्टअप, और उस स्टार्टअप को जैसे शार्क टैंक में, शार्क टैंक में फिर भी एक लेवल तक आए हुए लोग रहते हैं। फिर उसके बाद में एक ऐसा व्यक्ति होता है जो बोलता है कि इस वेंचर की फंडिंग मैं करूँगा, वेंचर फंडिंग। सो राजा बेटा जी आपका number as a investor later on आता है। तो जो शार्क टैंक में लोग आते हैं, वो शार्क टैंक में लोग आते हैं, वो कंपनी एक बना चुके हैं और फिर उसके बाद में वो उनसे पैसा लेते हैं राइट? कब? जब कंपनी ऑलरेडी बन चुकी है, जब वो ऑलरेडी कुछ चीजें सेल कर रहे हैं। तो जाहिर सी बात है बेटा जी, जिस किसी दिन company first time share issue करती है, in the start of their business और when they are just starting it, then the face value is for example 10, and if the company is progressing और आगे जाके शेयर इशू यहां पर किया गया पब्लिक को, तो आप मुझे बताइए शेयर कितने पर इशू होगा? Will it be issued at the face value और एट अ हायर प्राइस? जब आप शार्क टैंक देखते हो तो वो कंपनी जितने में बनाई है उतने में ही बेचते हैं या ज्यादा भाव पर? जब मैं 2011 में इधर आया था पुणे में, तब स्वप्निल सर और मैं मिले थे नीचे के ऑफिस में, बहुत छोटा सा ऑफिस था। स्वप्निल सर ऐसे साधारण व्यक्ति जैसे यहां कहीं पर भी घूमते थे, कहीं पर भी पकड़ लो उनको, बात कर लो, राइट। मैं स्वप्निल को पूछा था कि भाई कैसा चल रहा है बिजनेस, कितने रुपए इन्वेस्ट किए? स्वप्निल भाई ने बोले 10 लाख रुपए। मैंने बोला यार थोड़ा सा मेरे को भी स्टेक दे दो, तो मेरे को बोले कि 30% दे दूंगा सर, 3 लाख रुपए लेके आओ। मेरे पास नहीं थे तब, पैसे नहीं थे, क्या करूं? फिर मैं आया उनके पास में 2023 में और मैंने बोला ये लो सर 3 लाख रुपए और मुझे 30% स्टेक दे दो। हंसो मत यार, ऐसे ऐसे क्या कर रहे हो? So dirty people, you see. कमी नहीं बच्चों, मैं तो वही कर रहा हूं जो तुम एग्जाम में बैठ के सोचते हो। अब जैसे मुझ पर हंस रहे हो ना, वैसे ही हंसना खुद पर। तो दो प्राइस हुई, एक हुई फेस वैल्यू और एक हुई इश्यू प्राइस। सो राजा बेटा जी, जब फेस वैल्यू का शेयर इश्यू प्राइस भी 10 ही है तो उसको बोलते हैं एट पार। और अगर फेस वैल्यू है 10 और इश्यू प्राइस है 25 तो उसको बोलते हैं एट प्रीमियम। राजा बेटा जी एक और वर्ड होता है, वो आगे देख लेते, पहले एक बारी बात तो सुन लो। शेयर कैपिटल में जाएगा 10, बोलो बोलो कितना जाएगा? ओके। और राजा बेटा जी सिक्योरिटीज प्रीमियम में जाएगा कितना? 15। The difference between IP and face value is called as what? Securities premium. This is actually reserve. Say yes. और राजा बेटा जी कैश कितनी मिलेगी? 25। और इधर भी कैश कितनी मिलेगी? मतलब ध्यान से सुन लो, कैश अकाउंट फॉलो करती है आईपी को, कैश डिनोट करती है व्यवहार कितने में हुआ, व्यापार कितने में हुआ। Cash will always follow market price, but share capital will follow face value. Am I communicating? Yes. Can you please people write it down? इसको क्या बोलते हैं? ए, एसपी बोले तो क्या? कैश एसपी बोले तो क्या? अच्छा ये कौन बोल रहे रे? मैं कंपनीज एक्ट बोलती कभी नहीं, मैं क्या बोल रहा है, ये कंपनीज एक्ट बोलती है, दूसरा नाम यूज कर रहे, नो, कांट यूज इट। ठीक है, जल्दी जल्दी लिखो बाबू।
बेटा कंपनीज एक्ट के हिसाब से अब शेयर्स डिस्काउंट पर इशू नहीं हो सकते, वो डिस्काउंट पर इशू हो सकते हैं in a rare scenario in case of ESOP and all, but that will be spoken to you in Companies Act. I am not getting into that. But by and large shares can not be issued at discount. By and large shares can not be issued at discount. Have you copied that? मतलब समझ में आ गया दिमाग में? Shall we proceed? बच्चों मुझे एक बात बताओ, आपकी स्कूल की फीस आपसे कैसे मंगाई जाती है? इंस्टॉलमेंट में, 6 मंथली वगैरह। वैसे ही एक कंपनी भी अपने शेयर होल्डर से पैसा मंगा सकती है इंस्टॉलमेंट्स में, तो उसको कुछ बोलते हैं ऐसे application, allotment, first call, final call. समझे? मुझे नहीं समझा क्या क्या होता है। सो राजा बेटा जी मैं आपको बता रहा हूं कि फेस वैल्यू है फॉर एग्जांपल 10 और इश्यू प्राइस है फॉर एग्जांपल 10, तो इसको क्या बोलेंगे? At par. राजा बेटा जी अगर मैं बोलूं फेस वैल्यू है 10 और इश्यू प्राइस है राजा बेटा जी for example 18, so it is at premium. Now boys and girls इस पैसे के टुकड़े करे जाते हैं, इसको हम बोलेंगे एप्लीकेशन, फिर क्या बोलेंगे अलॉटमेंट, फिर क्या बोलेंगे फर्स्ट कॉल, फिर क्या बोलेंगे फाइनल कॉल। सर ये याद करना नहीं। अब राजा बेटा जी इसका ब्रेकअप कर दिया जाता है, आईपी का ब्रेकअप होता है। सो आईपी का ब्रेकअप हो गया, मान लो 7, 3 3 2 2 कर दूं, हाँ समझे। सो राजा बेटा जी ये इनवॉइस प्राइस का जो ब्रेकअप है ना, कैश अकाउंट इसको फॉलो करेगी, हाँ या नहीं? और राजा बेटा जी इधर लिख देता हूं 3 3 2 2, ये आया कितना 10। बेटा जी शेयर कैपिटल इसको फॉलो करेगा, कैश किसको फॉलो करती है? आईपी। अब तुम बोलेगे अबे ये है क्या, दोनों ही तो 10-10 ही है ना, क्या एड़े चाले जैसे काम कर रहा है। कब आए आप, कब आए आप? आ, red T shirt, red shirt, red shirt, हाँ कब आए आप? When did you come? हाँ सुबह आए, ट्रैवलिंग में थे रात को। हाँ कहाँ से आए हो? कहाँ से? जालना। स्वागत है, कोई टेंशन मत ले, इट्स ओके, बट कोशिश कर कि ध्यान में ना जाए। अरे मतलब इधर सीए बनने के लिए आया था, पता चला साधु बन गए अपन।
मेरे रसगुल्ले में समझ रहा हूं इसलिए तुझे बता रहा हूं, हंसी मजाक इसलिए कर रहा हूं कि तेरा सीरियसनेस जाए थोड़ा और तू रिलैक्स रहे, ठीक है? ऐसे दांत दिखाते रहे। एक कितने लोग ट्रैवल करके आए रे रात को? तुमको एक कल रात को रे, अरे शिट यार ये लड़की खतरनाक है। मैंने पूछा कितने लोग ट्रैवल करके आए तो हाथ ऊपर कर लेती है। हाँ बराबर, मुझे अभी पूरा डिटेल में पूछना कितने लोग कल रात को ट्रैवल करके आए। अच्छा सुन लो मेरी बात, फोकस करना सीखो, थोड़ा सा और फोकस करो, ठीक है? आज कुछ चीजें आपको बता नहीं बताऊंगा। अभी आगे बढ़ जाए इस केस में। हाँ इस शुरुआत, ये इधर एप्लीकेशन है, अलॉटमेंट है, फर्स्ट कॉल है और फाइनल कॉल है, ठीक है? रसगुल्ले बच्चों, आईपी का मैं ब्रेकअप करता हूं 3 और इधर ब्रेकअप करूंगा मैं 9, ठीक है? और इधर ब्रेकअप करूंगा मैं 3 और इधर करूंगा 2। क्या ये 18 हो रहा है क्या? 3 9 कितना हो गया? कितना हो रहा है? 17 हो रहा है। हेलो ये भी 3 कर देते हैं। अब हो गया क्या? हाँ बराबर है मेरे से एक। अब राजा बेटा जी जो अलॉटमेंट है ना, अगर कुछ नहीं बोला तो सिक्योरिटीज प्रीमियम इसमें घुसकर बैठता है, राइट? तो इधर मैं लिखूंगा 3, इधर मैं लिखूंगा 1। 1 कैसे आया? SP is how much? 8, yes और नो? और राजा बेटा जी ये कितना आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा, तो ये कितना हो गया? 10। Do you all agree? All right. तो मेरी बात ध्यान से सुनना, कैश किसको फॉलो करेगी बेटा जी? इसको। और बेटा जी फेस वैल्यू के शेयर कैपिटल किसको फॉलो करेगा? फेस वैल्यू को। तुमको पता नहीं है बट फिर भी तुम कुछ सीख रहे हो। कैश फ्लो स्टेटमेंट में जब कैश फ्लोज में काम करना होगा तब ध्यान रखना cash flows will work on cash. तो ये पता होना चाहिए कि कैश फॉलो करेगी आईपी को और शेयर कैपिटल किसको फॉलो करेगा? फेस वैल्यू को। जब आप बायबैक में जाएंगे तब आपको ये पता होना चाहिए कि शेयर्स का बायबैक कर रहे हैं तो वो किसको फॉलो करेगा? फेस वैल्यू को। ये बात ध्यान रखना, इसके बाद में मुझे इस पर कभी कष्ट नहीं चाहिए। तो मुझे जल्दी से बता दो कंपनी के बैलेंस शीट में जो कोई भी शेयर कैपिटल देखने को मिलेगा वो किसको फॉलो करता है? Face value. कैश किसको फॉलो करती है? आईपी। यस गुड़िया। गुड़िया, एक शेयर के दो हिस्से होते हैं, पता है आपको कौन सा होता है? एक होता है फेस वैल्यू और एक होता है आईपी। ओके, तो जब आप बैलेंस शीट में जाओगे बेटा तो इसकी बैलेंस शीट में आपको इधर दिखेगा शेयर कैपिटल 10, ठीक है, और सिक्योरिटीज प्रीमियम आएगा 8 और कैश आएगी 18। तो जब मैं ये बोल रहा हूं कि cash will follow IP, so cash will be reflected at 18, but share capital will always be at what? Face value. और ये कल मैंने दर्शाया भी था कि मैं भले ही टिकट कोई भी लेवल पर लूं मार्केट में, बट फिर भी पिक्चर उतनी दिखेगी, हीरोइन उतना ही नाचेगी, यस और नो? बट इस केस में राजा बेटा जी एट पार है तो कोई दिक्कत नहीं है।
सो कैश किसको फॉलो करेगी? 10, क्योंकि आईपी है, हाँ या नहीं? शेयर कैपिटल भी कितना है? 10। ए रसगुल्ले बच्चों, किसी भी हालत में शेयर कैपिटल किसको फॉलो करेगा? फेस वैल्यू को। और, uh, कैश पक्का, कोई डाउट तो नहीं है अभी? Good, can you people please write it down. ये कैसे इशूड एट पार है और ये इशूड एट प्रीमियम है। आपने कंपनी फाइनल अकाउंट किया है बेटा? फाइनल अकाउंट किया है आपने? I mean I was surprised. No, why am I asking कि मुझे कौन सी डेप्थ में जाना है मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं फास्ट फॉरवर्ड में जा रहा हूँ।
एक्चुअली मुझे ये प्रोपोर्शन समझ
ओके, सो आपको ये पता है क्या कि अगर कुछ नहीं बोला है तो सिक्योरिटीज प्रीमियम हमेशा कौन से अमाउंट में घुसा रहता है? अलॉटमेंट, या तो एग्जामिनर बोलेगा। This is a standard assumption which is done when you are following any accounts problem. तो अगर कुछ नहीं बोला है तो securities premium is a part of allotment. Okay, yes sir, मैंने गुरुकुल 26 को ज्वाइन करना है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, जितने बजे से जितनी जल्दी आ सको आ जाओ। Love from Orissa, love from Pune. ये एमिनिम कौन है बे? अब समझ में आ गया, मैं बुढ़ा हो गया हूँ, मुझे पता नहीं एमिनिम कौन है। पहले तो पढ़ने में दिक्कत हो गई मेरे को। सर एप्लीकेशन में आधा और अलॉटमेंट में आधा प्रीमियम हो सकता है क्या? रितिका हो सकता है, बट उस केस में आपको एक बात ध्यान से समझनी होगी कि वो एग्जामिनर बोलेगा तो, अगर नहीं बोल रहा है तो समझ जाना सिक्योरिटीज प्रीमियम किसमें जाकर बैठा हुआ है? अलॉटमेंट। आज का एक होमवर्क दूं आप सभी बच्चों का, ये होमवर्क है कि सिक्योरिटीज प्रीमियम किसके वजह से बना। So let me explain you, it became because of law. अगर, अगर नहीं, होमवर्क क्या है मैं तुमको बता रहा हूं आगे। अगर मान लो किसी एक साधारण व्यक्ति को जाके बोलोगे कि कैपिटल मिला है 18 रुपीज, तो एंट्री क्या करेगा? कैश टू कैपिटल करेगा। Why the hell on this earth I made an entry cash to capital to securities premium?
Why did I break up the face value and securities premium? Because I gave you the reason law said. Of course मैंने कल उसका लॉजिक भी बताया था कि फेस वैल्यू डिनोट करती है आपके वोटिंग और डिविडेंड राइट, और सभी को सेम वोटिंग और डिविडेंड राइट मिले इररिस्पेक्टिव कि आपने कब बाय किया है। इसके वजह से हमने क्या किया, सिक्योरिटीज प्रीमियम में डाला। बट प्रश्न ये उठता है, सिक्योरिटीज प्रीमियम बनाया किसके वजह से, ये शब्द आया कहां से? तो ये आया लॉ से। अब लॉ ही बोलेगा कि सिक्योरिटीज प्रीमियम किन किन पर्पज के लिए आप यूज कर सकते हो। कौन बोलेगा? लॉ। तो कल मुझे आप ये बताओगे सिक्योरिटीज प्रीमियम कौन से कौन से पर्पज के लिए यूज कर सकते हैं। Is that okay? सो क्या करेंगे सर, गूगल यूज करके मुझे बताना।
बोनस के लिए।
वेरी गुड, बोनस के लिए तुमने कहां पढ़ा है? बायबैक के लिए। और कोई बात नहीं, बाकी के बच्चे आप भी ट्राई कर लेना और कल गूगल करके मुझे बता देना, सिंपल सी बात है। तो कल हम एक नया चीज समझेंगे सिक्योरिटीज प्रीमियम का। ए रसगुल्लो, कल रिजर्व के बारे में सीखना है कि भाई साहब अलग-अलग रिजर्व क्यों बनते हैं, capital reserve, capital redemption reserve, securities premium, CR, ऐसे अलग-अलग रिजर्व क्यों बन रहे हैं? जीआर, पी एंड एल एक ही बन सकता है ना, क्यों अलग-अलग बनते हैं? बैलेंस शीट को अगर सही से एनालिसिस करना सीखना है तो आपको यह पता होना चाहिए कि सिक्योरिटीज प्रीमियम किन किन चीजों के लिए यूज हो सकता है। और ये आप कब बताओगे मुझे? कल। कैसे बताओगे? आपको नहीं था पता इसके पहले, आप गूगल करके मुझे कल बताओगे। हैप्पी रसगुल्लो, we are there on the next part of the story. Are you there? Keep breathing. राजा बेटा जी, अब हम एंट्रीज लिखेंगे और एंट्रीज के बाद में थोड़ी सी देर के लिए कुछ बात करेंगे। एंट्रीज बेटा जी, एंट्रीज दो हिस्सों में डिवाइड होती है। कितने हिस्सों में? दो। पहली एंट्री होती है एप्लीकेशन की, और एप्लीकेशन के दो पार्ट। सो दो पार्ट कैसे होता है कि जब आप एप्लीकेशन करते हो तब आपको क्या मिलती है? कैश, ये एप्लीकेशन। फिर आता है अलॉटमेंट, फिर आता है फर्स्ट कॉल, और फिर आता है फाइनल कॉल। अच्छा, ये आपके इंटरमीडिएट के syllabus से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ऊपर का जो अभी तक बताया कि फेस वैल्यू और आईपी होती है वो इंपॉर्टेंट था। ये एंट्रीज अगर आपको नहीं भी आती है तो कोई दिक्कत नहीं है विशेष, ये समझ में आ जाएगी। Is that okay? सो पहली एंट्री होती है बेटा जी एप्लीकेशन के वक्त, पहली एंट्री होती है रिसीव्ड की और फिर एंट्री होती है ड्यू की। बट अलॉटमेंट से एंट्री होती है पहले ड्यू की, फिर होती है रिसीव्ड की, फिर होती है ड्यू की और फिर होती है राजा बेटा जी रिसीव्ड की, और फिर हो गई ड्यू की और फिर हो गई रिसीव्ड की। एग्रीड? ऐसा क्यों? जब आप कॉलेज में जाते हो तब आप पहले क्या करते हो? एप्लीकेशन भरते हो, आपको एडमिशन मिलता है, फिर उसके बाद में आपका पैसा ड्यू होता है, फिर आप कॉलेज को पैसा भरते हो। शेयर मार्केट में भी कैसे होता है कि पहले आप आईपीओ के लिए अप्लाई करते हो, तो पहले एप्लीकेशन होता है, फिर आपको शेयर क्या होता है अलॉटमेंट, और उसके बाद में हर बार पहले वो आपके नाम से पैसा ड्यू कर देते हैं, आपको लेटर भेजेंगे that this money is due and then you will receive that money. Say yes और no? Dear student, my first entry will happen here in case of application, cash oblique bank to equity share application.
Okay, and my next entry is equity share application to equity share capital. राजा बेटा जी, this is entry number 1, this is entry number 2, this is at par. And now next I will write down equity share allotment to equity share. Very good, this were issued at par. और फिर नेक्स्ट एंट्री आएगी cash oblique bank to equity share allotment. समझे कि नहीं? तो बेटा जी अभी अगली एंट्री ओरली बता के बता दो, ये थर्ड हो गई, ये फोर्थ हो गई। पहली एंट्री क्या होती है बेटा जी? पैसा मिला तो पहली एंट्री बता दो क्या एंट्री होगी? Cash oblique bank to equity share application, फिर equity share application to equity share capital. Due की एंट्री करनी है अलॉटमेंट की, equity share allotment to equity share capital, and my dear friend cash oblique bank to equity share allotment. Trick बता दूं, ड्यू की एंट्री में कोई एक रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट डेबिट होगा, क्योंकि ड्यू का मतलब क्या होता है कि पैसा मिलना बाकी है। सही है और नो? तो राजा बेटा जी ट्रिक एकदम सिंपल हुई कि हमारे यहां पर रिप्रेजेंटेटिव अकाउंट कौन से है? Equity share application, allotment, first call, final call. जब कैश रिसीव्ड होगी तो मुझे कैश पता है, कैश को कौन सा बैलेंस है? डेबिट। सो कैश आएगी, मेरी एंट्री क्या हो जाएगी? Cash to equity share application. फिर ड्यू करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा? Equity share application to equity share capital. जब भी किसी व्यक्ति से पैसा ड्यू होता है, डेटर्स, एफडी, इन सभी को कौन सा बैलेंस होता है? डेबिट। सो जब मैं बोलूंगा किसी से पैसा आना बाकी है, तब हम क्या कर देंगे राजा बेटा जी? उसको डेबिट कर देंगे। सही है और नो? जल्दी से मुझे बताओ, एप्लीकेशन का पैसा मिला, एंट्री क्या? Cash oblique bank to equity share application. फिर next entry equity share application to equity share capital. अब किसकी एंट्री बोल रहा हूं मैं? ड्यू की। बताओ तो जरी। Equity share, equity share to equity share capital और फिर इक्विटी शेयर अलॉटमेंट। इसी लॉजिक से अगर मैं आपको कहूं फर्स्ट कॉल की एंट्री ड्यू करनी है, कैसे करोगे? Equity share first call to equity share capital. इसी के साथ अगर मैं आपको बताऊं कि इसका पैसा रिसीव्ड होगा तो क्या एंट्री होगी? Cash oblique bank to equity share first call. और अगर फाइनल कॉल के ड्यू की एंट्री करनी है तो equity share final call to equity share capital and cash oblique bank to equity share final call. Do you all agree? Yes. So boys and girls, can you people please write it down these entries, journal entries. क्या हुआ रे? क्या हुआ? दोनों कौन है बच्चे? देख जरा एक बार क्या क्या लिखा है, बुक लेके दोनों के।
हाँ ये दोनों, नहीं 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 पीछे, ये चश्मे वाले के बाजू में, अरे आना पीछे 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 पीछे, इधर इधर इधर, हाँ आ गया। हाँ इसके बाजू वाले दोनों बुक लेके आओ, इनकी दोनों की बुक लेके आओ। demo चल रहा है क्या अभी? तो क्लास से बाहर जाओ, क्लास के बाहर निकाल दोनों को, निकलो निकलो प्लीज, निवेदन है आपसे। नहीं ये बुक आपने यही भेजी ना मुझे, इसमें क्या लिखा है मैंने देख लिया। हाँ क्या अभी का है, क्यों लिखा फिर अभी का उसमें? कहाँ से आए हो आप? सर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ क्या है, आज पूरी क्लास एक बार सुन लेगी और आप जो बोलोगे मैं वो करने को तैयार हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं जो आप बोलोगे वो करने को तैयार हूँ। बात क्या होती है कि there is something called as, ठीक है लिख लो पहले फिर हम करते हैं, then I talk to you something. यार एक पेज पे आना जरूरी है, मतलब अगर तू सोच रहा है कि तू पैसा दे के अभी तू मेरे को सिखाएगा कि क्या करना है क्या नहीं करना है, भाई मैं वो आदमी नहीं हूँ, मैं सही में नहीं हूँ तो मैं बनूँ कैसे वो आदमी, मैं बन ही नहीं सकता। I can't become that what I am not, and I am not trying to be rude here. Wow, तुम बाकी के लोग तुम क्यों टेंशन ले रहे हो? You don't have to worry. बेटा एप्लीकेशन की एंट्री क्या होगी? Cash oblique bank to equity share application. फिर नेक्स्ट एंट्री क्या होती थी? Equity share application account debit to equity share capital. ये फर्स्ट और ये सेकंड एंट्री हुई। अब जरा मुझे जल्दी से बताओ दो एंट्रीज कौन सी होगी। और अलॉटमेंट की क्या एंट्री होगी बेटा जी? Equity share allotment to equity share capital. फिर नेक्स्ट एंट्री क्या हो जाएगी बेटा जी? Bank account debit to equity share allotment.
ये दूसरी, तीसरी और चौथी एंट्री हो गई बेटा जी। वैसे ही फिफ्थ एंट्री कौन सी होगी? Equity share first call to equity share capital. Happy? और फिर नेक्स्ट एंट्री होगी बेटा जी, bank account debit to equity share first call. हैप्सी, ये एंट्री हुई बेटा जी फिफ्थ, और ये कौन सी हुई? सिक्स्थ। सेवेंथ एंट्री की बात करें, equity share final call to equity share capital and bank account debit to equity share final call. बराबर बेटा? हम्म, और नाइन्थ लेवल पर एंट्री क्या होगी? नाइन्थ और tenth, okay, forfeiture and reissue, तो उसके लिए जगह छोड़ देंगे। कैसे फोरफीचर होता है और क्यों होता है, ये रसगुल्ले सुनो ना, I want your complete attention एक दो मिनट के लिए, थोड़ा सा सुन लीजिए बेटा। अगर ये इशूड एट प्रीमियम होता, अगर ये इशूड एट प्रीमियम होता तो सिर्फ एक एंट्री चेंज होती। आप एंट्री नंबर बताइए, थर्ड एंट्री चेंज होती सिर्फ, और थर्ड एंट्री क्या हो जाती पता है आपको? Equity share allotment to equity share capital to securities premium, ये एंट्री चेंज हो जाती। तो मसला क्या है पता है क्या? कैश बैंक की एंट्री करते वक्त सिक्योरिटीज प्रीमियम नहीं आता है, कैश बैंक आराम से है, यस और नो? ये किसको फॉलो करता है cash bank? IP, but share capital follow करता है फेस वैल्यू को, इसीलिए यहां पर एक शब्द आता है सिक्योरिटीज प्रीमियम। बाकी के सारे entries will remain same provided other things are constant. Yes और नो? सो जल्दी से बताओ मुझे, when the shares are issued at premium which one entry will change? What is the entry will do? Equity share capital to securities premium. Thank you. अच्छा सुनो, मैं कभी नहीं चाहूंगा कि मैं मेरी जो चीजें वो आप पर थोपूं, बट आपको कुछ प्रश्न पूछता हूं आज। क्या हम ये मान सकते हैं कि हम दोनों एक साइड में हैं? ओके, थम्स अप। प्रश्न नंबर वन, कितने लोगों ने फीस पैसे जुगाड़ भर के भरा है? कितने लोगों ने पैसे मुश्किल से इकट्ठे करके भरे हैं? घर में प्रॉब्लम हुई ये पैसे देने के लिए?
तो ये बच्चे सर आप देख लो आप अपनी आँखों से। मेरी करियर की शुरुआत हुई, रहने दो, रहने दो। मेरे करियर की शुरुआत हुई जब मैं नया नया charteredaccountant बना था और बहुत डायनामिक था। तो क्या हुआ, मस्ती मस्ती में पढ़ाया। अब मस्ती मस्ती में पढ़ाया तो क्या प्रॉब्लम हो गई, बहुत हँसी मजाक किया, कुछ को समझा कुछ को नहीं समझा। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ हँसी मजाक नहीं करेंगे, करेंगे, कुछ को समझा कुछ को नहीं समझा। एक बच्चा आया मेरे केबिन में, उस दिन बहुत अच्छा पढ़ाया था मैंने। बच्चा आया केबिन में और बहुत रोने लगा, बहुत रोने लगा। और जब वो रोने लगा तो I didn't realise it कि what went wrong, क्योंकि मैंने तो बहुत अच्छा पढ़ाया। और फिर उस बच्चे ने जो बोला तब बोला, बट आज तक मेरी रूह कांपती है वो चीज़ें याद कर कर। और उसने मुझे ये बोला कि सर, उसने मराठी में बोला कि मेरे मम्मी पापा ने जो उनके घर में बैल होते हैं ना, उन बैलों को गिरवी रखा है और ये पैसे दिए। जॉब गारंटी का प्रोग्राम था जहाँ पर मैं फैकल्टी के तौर पर जाता था, और अगर मेरे को जॉब नहीं लगा तो जो बैल गिरवी रखे हैं वो भी चले जाएँगे और मैं कभी वापस पैसे इकट्ठे नहीं कर पाऊँगा सर, हमारे पास रहा वही है। अब तुम मुझे बताओ, एज अ फैकल्टी मेरी जिम्मेदारी यही बनेगी कि मैं आपके ऊपर वही संस्कार करूँ जिसकी वजह से आप पास होंगे। और एक साइकोलॉजी पढ़ने के बाद में साइकोलॉजी पढ़ते रहता हूँ, एक और प्रॉब्लम क्या पता है, हम नेचुरली नेगेटिव पैदा हुए हैं। अब इस क्लास में अगर कोई नेगेटिविटी स्प्रेड करेगा तो तुम्हें लगता है कि वो नेगेटिविटी एक को है। जैसे आप फोन पर बात कर रहे थे ना सर, आपसे क्या प्रॉब्लम होगी मुझे, मैं तो फर्स्ट टाइम मिला हूँ आपसे, क्या ही प्रॉब्लम हो जाएगी मुझे। बट अगर मैं हस्तक्षेप ना करूँ तो कोई और कर ही नहीं पाएगा, है ना। अब आप वहाँ पर बैठकर फोन पर बात करें, आजू बाजू वाले बोल नहीं पाते, बट प्रॉब्लम होती है कि शायद उनको सुनना है। आप जब यहाँ पर बैठकर कुछ ऐसा कार्य करते हैं कि जो क्लास में शोभा नहीं देता है, तुमको अगर भरोसा नहीं है मुझ पर तो जाके मंदिर में कर कर दिखाओ मुझे, कितने ही थके हुए हो तुम मंदिर में करके दिखाओ, वहाँ पर आस्था का विषय होता है और लोग मारेंगे। अगर यही चीज मैं तुम्हारे माता पिता के सामने कर दूँगा ना तो तुम्हारे माता पिता आकर मुझे मारेंगे। यहाँ पर आज आप आपकी मर्जी के मालिक रहते हो तो तुम बैठते हो ऐसे। स्वप्निल सर जब यहाँ पर आए थे तब उन्होंने कहा था कि जब 3 महीने 4 महीने 6 महीने आप यहाँ पर पढ़ोगे कोई ऐसा काम मत करना। He was not talking about girls and boys, forget about that. जब पढ़ाई कर रहे हो, जब शिक्षा ग्रहण कर रहे हो तो उसी तरीके से करना जैसे करना चाहिए, समझे? यार मैं नहीं देख पाऊँगा यार इन बच्चों के चेहरे, जब अगर मैंने मान लो जो जस्टिस करनी हो जस्टिस नहीं किया तो। है ना कुछ बच्चे यहाँ पर जिन्होंने पैसा कहीं से तो संघर्ष करके लाए, और आज मेरे लिए वो संघर्ष खत्म हो गया दोस्त यार, मैं ठीक हूँ, मैं अभी आई हैव अर्न्ड, और मेरे को इतनी कोई डिमांड्स भी नहीं है। I am happy in vada pav also यार, I have grown up from that.
तो पता है सेटिस्फेक्शन जिस चीज का मिलता है वो बच्चों को ग्रूम करने के बाद में, जब वो बच्चा आता है ना जिसकी फोटो मैंने कल दिखाई दी, आज शाम को कोई एक गुड़िया आएगी मेरे को मिलने के लिए, यार जब उनसे मिलता हूँ ना, वो सीए बन गए, कभी कोई प्रमोट हो गया, कोई बहुत बड़े स्केल पर चला गया, मुझे खुशी होती है कब, जब कोई पेरेंट आता है मुझे मिलने के लिए और बोलता है कि आपका बच्चा ये पहले सुनता नहीं था एंड ही हैज चेंज्ड, तब मैं खुद को आईने में देखकर कह सकता हूं कि मैं टीचर हूं। जब तुम मेरे सामने कोई ऐसा काम करोगे जिस काम को देखने के बाद में मैं अगर नजरअंदाज कर दूं, मैं आईने में देखकर कैसे बोलूं कि मैं टीचर हूं, क्योंकि ये चीज तो फैलेगी ना सर। आप कुछ करोगे इधर और मैं चुप बैठे रहूंगा तो जिन जिन बच्चों ने हाथ ऊपर किए उनको तो डिस्टर्बेंस हुई, तो क्या करूंगा? मेरे से नहीं होगा ये काम। मैं तुम्हारा दोस्त बन के रह सकता हूं, तुम कहोगे डिसिप्लिन नहीं चाहिए क्लास में, वो मेरे से नहीं होगा। तुमको अगर ताकत है तो पढ़ लेना, नहीं तो मेरे क्लास में मैंने कभी किसी को इनवाइट नहीं किया। और इस क्लास में बैठा हुआ हर एक बच्चा यही बोलेगा कि सर आपने कभी नहीं बोला कि आप मेरी क्लास ज्वाइन करो। मैंने किसी को भी बोला? एक बच्चा हाथ ऊपर कर ले जिसको मैंने बोला होगा कि तू मेरी क्लास ज्वाइन कर ले। मैं आया होगा आपको या आपको मेरी तरफ से कोई कॉल आया होगा, मैंने कॉल किया। क्या मैंने किसी भी व्यक्ति की बुराई करी? कोई भी अगर मुझे पर्सनली मिलना है, मैंने किसी की बुराई नहीं करी। क्या मैंने किसी को भी ये बोला कि आप मेरे पास ही पढ़ोगे तो पास होंगे? मैंने ऐसा बोला? जो भी व्यक्ति आए और जो मुझे पर्सनली जानते हैं उनको पता है कि मैंने यही बोला, तुम कहीं पर भी पढ़ोगे तो पास हो सकता है, बात मुद्दे की तुम में है, किसी और की नहीं है। मैं भाई थोड़ा सा यार क्या है पता है क्या, मुझे अब कुछ चीज़ें समझ में आने लग गई है कि गौतम बुद्ध क्यों सब कुछ छोड़कर चले गए थे। अब मुझसे पाप नहीं होगा सर, मैं नहीं कर पाऊंगा। शायद किसी ज़माने में जब छोटा था, जब पैसे की ज़रूरत थी तो शायद ऐसे काम किए होंगे, अब मेरे से नहीं होगा। मैं हूं ही नहीं वो आदमी तो करूंगा कैसे, मुझे रोना आता है अगर मैं कर दूंगा तो। तो मेरे से आपसे यही विनती है कि मैं रूड नहीं हूं, बट मैं क्लास में ऐसी कोई चीज़ नहीं होने दूंगा जो क्लास के लिए उचित नहीं है। अब तुम इसके लिए मुझे जो सजा देना चाहो, मुझे कोई ऐतराज नहीं उसमें। तुम समझ रहे हो मेरी भावनाओं को क्या बोल रहा हूं मैं। मैं नहीं अलाउ करूंगा क्लास में हेड डाउन करने के लिए या सोने के लिए, क्योंकि तू सोएगा तुझे लग रहा है तेरा प्रॉब्लम है, दूसरे भी प्रॉब्लम में जाते हैं, दूसरे फील करते हैं। ये एक साइकोलॉजी की बात है, इसमें कोई किसी का बस नहीं चलेगा। दूसरा दिन है, मुझे पता है आपको तो कष्ट हो रहा है, बट क्यों झूठ बोलने का यार, आगे भी जो सही है वही बता दो कि क्या है भाई, मैं ऐसा ही रहूंगा, मैं क्लास में हेड डाउन करने नहीं दूँ। तुम बोलोगे सर हम लंच के बाद में, तो क्या करूँ, मेरे को मेरे बच्चों को पास कराने का ना, तो ट्रेनिंग वही रहेगी कि भाई साहब पेपर भी तो दोपहर में लिखने को जाएगा, तो क्या हेड डाउन करेगा क्या? दोपहर तो हर रोज आएगी, तुझे अगले नौ महीने के लिए हर रोज पढ़ना पड़ेगा, मैं क्या करूँ फिर उसका? तो सर एक दिन तो रियायत दे सकते हो। आज कहीं कुछ बोला थोड़ी ना, मैंने प्रेम से ही बोला, बट तुम क्लास में बैठोगे कुछ लिखोगे नहीं, करोगे नहीं, ये आदमी वो नहीं है। इधर बैठना तभी जब पढ़ना हो।
मैं बिकाऊ नहीं हूं, तुम मुझे प्रेम से जीत सकते हो, मैं सब कुछ कर दूंगा जो आप बोलोगे वो, बट यहां पर बैठना सिर्फ पढ़ने के लिए। आशा करता हूं आप समझ रहे हो बात को, क्योंकि मुझे सही में रोना आता है यार, क्योंकि मैं रहा ही नहीं वो आदमी, तो मैं बनूं कैसे वैसा। रहा मैं तो बहुत पहले छूट गया मैं वो आदमी पीछे कहीं। तो कभी कभी तुमको स्टोरीज बताऊंगा जिन जिन लोगों से मैं मिला कभी कभी लाइफ में, और तुमको पता चलेगा कि भाई साहब ऐसे भी लोग रहते हैं क्या। समझ गए? चले अभी शुरू करें। तुम आए थे मेरे पास, तुम मेरे एक दोस्त के भांजे हुए कुछ हो ना, तुमको भी मैंने कोई बोला, तुम मेरा दोस्त आया था मेरे बाजू में बैठा था, मैंने उसको भी बोला तुम मेरे पास लगाओ, या तुमको भी बोला कभी लगाओ, मैं नहीं बोल सकता यार। ठीक है, तो अपेक्षा इतनी है मेरी कि क्लास में पढ़ना हो तो बैठना, ठीक है बेटा। ऐसा नहीं चलता यार बेटा, इसको ऐसे समझना कि ये मंदिर है, और नहीं समझोगे तो फिर कभी नहीं पढ़ोगे। किसी को यहाँ पर म्यूजिक आता है? म्यूजिक कौन सा म्यूजिक आता है? कौन सा इंस्ट्रूमेंट प्ले करते हो? हाँ आप ही पियानो, आप तबला, आप बेटा सितार, गिटार, हाँ गिटार, वाह। तो तबला जब प्ले करते हो आप कौन सा बेटा? हाँ वायलिन, तबला। तो जब तबला प्ले करते हो तो उसके पहले उसको नमन करते हो कि नहीं करते हो? मंदिर ही समझो उसको, तब जाके वो भगवान की आराधना में या जब कभी भी कोई प्रोग्राम होते हैं तब वो बजाए जाते हैं। समझ गए? ये शिक्षा ने क्या किया था पता है कि एक आनंद भांगड़िया जब कोई नहीं था जीवन में, तब इस सीए ने इसको कहीं से कहीं उठा के रख दिया। कुछ नहीं था बे, मैं कहीं का कहीं का पहुंचा दिया मुझे। अरे है इसमें पावर शिक्षा में। इनमें से बैठे हुए कुछ बच्चे शायद नहीं होगा आपके घर में कुछ, ये पहुंचा देगा आपको उस जगह पे। मैं आपको वचन देता हूं, ये पहुंचा देगा। आप सिर्फ इतना देखो कि आप में है क्या वो काबिलियत, आप करने के लिए तैयार हो क्या? एक मार्क कम हो जाएगा ना इधर उधर तो पीछे रह जाओगे। ये मत पूछना कि मुझे क्या क्या करना है, कभी मत पूछना, बस करते रहना, समझे? और उसके लिए एटीट्यूड लगता है, नेवर डाइंग एटीट्यूड। ताज में हमला हुआ था, हुआ था कि नहीं हुआ था? क्योंकि अभी तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, सर एक बार तो क्या, क्या हुआ, आएगा ना ये क्वेश्चन। ताज पे हमला हुआ, फिर टेररिस्ट आए, तुम्हें पता है उनके जो ये थे, क्या बोलते हैं उसके, कि हमारा इंटेलिजेंस कैसे फेल हुआ, तो ही सेड that कि उनको एक बार सक्सेसफुल होना है, बट हमें हमेशा चौकन्ना रहना है। अगर एक इंटेलिजेंस का फेलियर हुआ हमारा कि हमने ध्यान नहीं रखा और इतने लोगों ने जान गंवा दी, एक छोटी सी मिस्टेक का ये कीमत होता है। मेरे पैर में जो तकलीफ है, एक छोटी सी मिस्टेक थी डॉक्टर की, बस, और क्या, एक मिस्टेक यार, that mistake is there with me throughout my life. Mistake गलती से हो जाए ठीक है, जानबूझकर तो मैं तो नहीं करने देने वाला, मैं श्योर और क्लियर हूँ इसके बारे में, मैं नहीं करने देने वाला, ठीक है। आपको मेरे से कभी प्रॉब्लम नहीं होगी, आप पढ़ाई पर फोकस करिए, आपको क्या चाहिए क्या समझ में नहीं आया मुझे बताते रहिए, वहाँ तक मैं आपके साथ हूँ। धिंगाना होएगा, कुछ मस्ती होएगी, वो होएगी, पर जब पढ़ाई का समय निकलने के बाद में। अगर आप बीमार हो तो सबसे बेहतर जगह है आपको आराम करने की घर, वहाँ पे जल्दी तंदुरुस्त होकर इधर आइए, समझे। बीमार होने के बाद में इधर रहने से आपकी तबीयत को ठीक होने में समय लगेगा, that's it, ठीक है। अब ये बच्चा था, मेरे को आँखें बंद किए थे ना तुम जब मैंने तुमको बोला, पर तुम फिर भी कोशिश करते, तो मैंने आपको यही पूछा ना कि आप ट्रैवल करके आए क्या। I was lenient, I not tolerate this nonsense, okay. Hmm, ये मेरा इंटरनेट बंद है क्या इधर? नहीं, चलो चलो चलो। रसगुल्लो बच्चों, अब हमको ये बात पता चल गई कि कैश किसको फॉलो करेगा, it will follow IP, और ये किसको फॉलो करेगा राजा बेटा जी? फेस वैल्यू को। पूरी क्लास को ये बात, मुद्दे की बात समझ में आ गई? Yes. Now boys and girls, let me speak about something really great, that what are the various clauses और various terms used in law. So I will give you some words और आप उसका मीनिंग अपने हिसाब से लिखना। पहला मैं बोलूँगा ऑथोराइज्ड कैपिटल, लिखो, ये अभी आपको लगेगा प्रेजेंटेशन के लिए। पहला मैंने क्या लिखा? ऑथोराइज्ड कैपिटल, ऑथोराइज्ड कैपिटल लिखा। फिर मैं लिखूँगा इशूड कैपिटल, ऑथोराइज्ड कैपिटल, फिर मैं लिखूँगा इशूड कैपिटल। फिर नेक्स्ट टर्म मैं लिख रहा हूँ आपको सब्सक्राइब्ड कैपिटल, सब्सक्राइब्ड कैपिटल। फिर शब्द मैं यूज कर रहा हूँ called up capital, called up capital.
कॉल्ड अप कैपिटल। फिर मैं बताऊंगा आपको paid up capital, paid up capital. फिर मैं लिखूंगा calls in arrears, calls in arrears, और, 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 और कॉल्स इन एडवांस भी करना है, ठीक, लिख लीजिए कॉल्स इन एडवांस, ठीक है। ऑलराइट, आप सभी लोग ये क्या करेंगे, इनके बारे में लिखेंगे, जो जो आपको चीजें समझ में आ रही है, जो भी आपने सुना होगा इसके बारे में वो लिख दीजिए, फिर हम इसके बारे में चर्चा करेंगे कि व्हाट इज दैट। रफ में आप कोई भी भाषा में यूज कर कर लिख सकते हो। आ, सर मुझे एंट्रीज में दिक्कत आ रही है। गुड़िया, वो एंट्रीज इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ इतनी सी बात आपको समझनी थी कि ये किसको क्या फॉलो करता है। तो शेयर कैपिटल फॉलो करता है फेस वैल्यू को, और कैश ऑब्लिक बैंक फॉलो करेगा आईपी को। इतनी सी बात का ध्यान रखना है। Is that okay? वंश बोरा नहीं, आपका आइडिया गलत है बेटा, ऐसा नहीं होता है। जब स्टार्टअप्स होते हैं तो उनको सारा पैसा एक साथ नहीं मिलता है, पार्शियली मनी मिलती है।
यस क्रिश, बिल्कुल सही बात बोले, very good, keep up the good work. Alisha, entries में दिमाग मत लगाओ रे, एंट्रीज अभी थोड़ी सी देर के लिए पेंडिंग रखो, ठीक है। अभी एंट्रीज पर फोकस रहेगा तो बाकी चीज छूट जाएगी, मैं तुमको पहले ही बोल रहा हूँ, एंट्रीज पर ध्यान मत दो। अब ये जो करा रहे वो इंपॉर्टेंट है। सो बेटा जी, ऑथोराइज कैपिटल क्या होता है? अगर कोई हाथ ऊपर करके मुझे बताए व्हाट इज ऑथोराइज कैपिटल। ये दे रहे भाई माइक दे जल्दी जल्दी से, फुर्ती से माइक दे, और जितने हाथ ऊपर हो सके उतना अच्छा है, आगे से बोलना सीखो। हाँ दे भाई, दे जल्दी दे। अच्छा तू बोल दे यार।
Hello sir.
यस बेटा,
Uh, authorized capital is a capital that the company authorized capital is the total capital that the company can have in its lifetime.
Okay, सो ये सही बोल रहा है क्या बच्चा? मतलब the maximum capital which a company can issue during its life time is what is saying. मतलब इसके ऊपर कैपिटल नहीं जाता है। तो authorise capital is only given as a disclosure in the balance sheet, it is never shown as a part of share capital. Is that okay? तो अभी जरा ध्यान से सुनना मैं क्या बता रहा हूं। शेयर कैपिटल का प्रेजेंटेशन कैसे होगा? Share capital, so share capital के प्रेजेंटेशन में कुछ इस तरीके से आएगा, authorised share capital. Authorised share capital का मतलब यह होता है कि ये मैक्सिमम कितना शेयर्स कंपनी इश्यू कर सकती है। तो इसमें दो प्रकार के शेयर्स हो सकते हैं, इक्विटी शेयर्स और प्रेफरेंस शेयर्स। तो मैं फॉर एग्जांपल अभी इक्विटी शेयर ही लिख रहा हूं, equity shares, okay, and I will write down for example 10 lakh equity share of rupees 10 each. तो कितना हो जाएगा बेटा जी? 10 lakh into 10 is, can I not say 100 lakhs? अबे हाँ नहीं, इन लैक्स बोल दूं, इन लैक्स। अच्छा ठीक है, एक काम करते, तुम्हारी 1 करोड़ हो गया क्या? अच्छा, ये ऑथोराइज कैपिटल इनर कॉलम में लिखा है मैंने, it is not a part of the outer column. ये डिस्क्लोजर है, ये बैलेंस शीट के टोटल में नहीं जाएगा, ये सिर्फ डिस्क्लोजर में जाएगा। Do you all agree? फिर ऑथोराइज के बाद में मैंने आपको अगला नाम लिख कर दिया था, क्या? Issued capital. सो इनमें से कम, अच्छा मैं तुमको पूछने वाला हूं ना, हाँ इश्यूड क्या है? वापिस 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 इस पोटे को, यार जल्दी जल्दी यार तू, हाँ दे इस पोटे को, फिर इधर दे देना किसी को। ऑथोराइज के बाद में इश्यूड क्या होता है?
Sir issued capital authorise capital का वो पार्ट है जो कंपनी ने अभी तक इशूड किया है।
मतलब कंपनी ने उसको बेचा है, बट जनरली इश्यूड नाम का कॉन्सेप्ट यूजफुल है ही नहीं। हम ये अभी थोड़ी देर में समझते हैं। सब्सक्राइब कैपिटल का मतलब क्या है, कोई बताएगा? इधर हृदय ना माइक इधर।
जल्दी जल्दी जल्दी। सब्सक्राइब का मतलब क्या है?
It's a part of the issued share capital subscribed by the public.
सभी आपको समझ में आया इश्यूड कैपिटल क्या होता है? तो पहले समझ आइए कि ऑथोराइज्ड होता है। ऑथोराइज्ड मतलब मैक्सिमम कैपिटल, उसमें से कुछ पोर्शन इशू किया गया, बट जरूरी नहीं कि पूरा का पूरा बाय किया जाए, या ऐसा भी हो सकता है कि लोग ज्यादा के लिए अप्लाई करें। सो इशूड किया गया, फॉर एग्जाम्पल मैंने 10 लाख शेयर में से I have issued how many, 4 lakh shares, but लोगों ने खरीदे कितने, सिर्फ 3,80,000। Do you copy that? मैंने इशू कितने किए थे? 4 लाख। पब्लिक ने कितने बाय किए? आवाज ही नहीं आ रही है। 3,80,000 ही पब्लिक ने बाय किए, तो 20,000 तो इशू हो ही नहीं पाया ना। सो इसीलिए इशूड मतलब कंपनी ने कितने इशू किए, सब्सक्राइब्ड मतलब उसमें से पब्लिक ने कितने बाय किए। सो जनरली हम इशूड और सब्सक्राइब्ड एक साथ लिखते हैं। कौन सा वाला एक साथ लिखते हैं? इशूड एंड सब्सक्राइब्ड, मतलब कितना मैंने पब्लिक को दिया और उसमें से पब्लिक ने कितना खरीदा। यस और no? So what is the next? नहीं नहीं, issued and subscribed share capital. So इसको अंडरलाइन करके मैं लिखता हूं issued and subscribe share capital. Can I not say 4 lakh equity shares of rupees 10 each? So it will become how much बेटा जी? 40 lakhs. बेटा जी प्लीज समझने की कोशिश करो, ये भी इनर कॉलम में है। कहां पर है बाबू? Inner column. अब इशूड सब्सक्राइब के बाद मैं आपको नेक्स्ट प्रश्न पूछ रहा हूं, कौन सा? Called up. Who will give me the answer? इधर इधर जल्दी से माइक दे, या उधर दे दे, दे दे संतोष दे उधर, फुर्ती फुर्ती से। हाँ, कॉल्ड अप का मतलब क्या है?
The amount which the company calls for payment.
जितना।
See now the, यहां तक जो भी था आपका इशूड सब्सक्राइब्ड और कॉल्ड अप, नहीं sorry, issued subscribed and authorised is always shown at the complete face value. Is always shown at what? Complete face value. मतलब अगर कभी भी कंपनी फाइनल अकाउंट का इसके बाद में क्वेश्चन आएगा तो ध्यान में रखना, ऑथोराइज्ड फेस वैल्यू पर, इशूड फेस वैल्यू पर, सब्सक्राइब्ड फेस वैल्यू पर। बट अब ये अमाउंट टुकड़े टुकड़े में बंटती है। कुछ हिल गया क्या? हाँ, अब जरा ध्यान से देखो, मैंने यहां पर बोला फेस वैल्यू कितनी है, 10 है क्या? और मैंने बोला एप्लीकेशन में कितना है, 3 है, अलॉटमेंट में कितना है, 4 है, फाइनल कॉल में लेट्स टेक एन एग्जांपल 3 है। अभी कंपनी ने कॉल किया एक दो, दो ही कॉल किया, तो बेटा जी इसका कॉल्ड अप वैल्यू कितना है राजा बेटा जी, इट इज 7, राइट। सो कॉल्ड अप ये पहली बार ये होता है कि कितना पैसा मंगाया है। जैसे आपकी टोटल फीस कितनी है, फॉर एग्जाम्पल आपका ग्रुप 1 का फीस कितना है टोटल? 50,000 फॉर एग्जाम्पल, और ग्रुप 2 का कितना है? अच्छा मुझे फीस नहीं पता, एक काम करते हैं, आपके कॉलेज की फीस कितनी है? कॉलेज, कॉलेज की फीस कितनी है? Let's assume that your college का फीस इज 20,000, उसमें से फर्स्ट टर्म का पैसा आपसे मंगाया गया है 13,000 और सेकेंड टर्म का 7,000 आपको कब भरना है? नेक्स्ट टर्म में। तो ऐसे ही कॉल्ड अप होता है। कॉल्ड अप मतलब कितना पैसा मंगा लिया गया है। So can I not write down यहां पर called up, called up share capital. बेटा called up share capital will always be part of issued only now. So I will say called up 4 lakh equity shares of rupees 10 each, called up 7, called up 7. So now you tell me what is 40,000 into 7? So can I not say 20? ये 4 lakh रे भाई, 4 lakh into 28 lakh क्या? ये रसगुल्ले जरूरी है क्या सारे लोग पैसे देंगे ही देंगे? कॉल्ड अप करने के बाद में सभी लोग पैसा देंगे जरूरी नहीं है। ऐसा कंपनीज के केस में भी होता है, ऐसा आपके कॉलेज में भी होता होगा, फीस मंगाई बट सभी लोगों ने फीस नहीं दी। तो वैसे कॉल्ड अप तो 28 लाख है बट कुछ लोग इसमें से पैसा नहीं देते। तो जब पैसा नहीं देते तो उसको क्या बोलते हैं हम? Calls in arrears. So I have to subtract less calls in arrears. Calls in arrears means पैसा जो मिला नहीं है। सर कितना पैसा नहीं मिला? Let's assume 20,000 people did not pay 3 rupees और did not pay 4 rupees. So बेटा कितना रुपए नहीं दिया? 80,000. And when it goes to the outer column, it is called as paid up share capital. Paid up share capital is how much, my dear friend, in the outer column? 28 lakh minus 80,000 is 27 lakh 20,000. बोलो हाँ या ना? आशा करता हूं कि पूरी क्लास को समझ में आया। तो जल्दी से मुझे बताइए स्टेप नंबर 1 क्या होता है? पहला क्या होता है? Authorise share capital. Good news ये है कि बैलेंस शीट में नहीं आता है, ये सिर्फ डिस्क्लोजर होगा, मिस्टेक होगी तो सिर्फ आपको पता चलेगा और कभी-कभी एग्जामिनर को भी। फिर उसके बाद में कौन सा होता है? इश्यूड। इश्यूड भी आउटर कॉलम में नहीं आता है, एग्रीड? बट हम कभी भी इश्यूड अकेला नहीं लिखते, हम इश्यूड किसके साथ जोड़ देते? सब्सक्राइब्ड, मतलब उसमें से कितने शेयर्स खरीद लिए हैं तो उसको क्या बोलेंगे? Issued and subscribed. फिर उसके बाद में क्या होता है? उसमें से कॉल्ड अप होता है। कॉल्ड अप मतलब पूरा पैसा एक साथ नहीं मंगाया जाता है, धीरे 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 आप उसको टुकड़ों में मंगाया जाता है। ध्यान से सुनना, authorised will always be at face value, issued will always be at face value, and at the same time Subscribed will be at what? Face value. Called up में क्या होता है कि फेस वैल्यू का कुछ पोर्शन मंगाया है, सही है। सो राजा बेटा जी कॉल्ड अप आएगा सेवन रुपीज, सेवन रुपीज मैंने अज्यूम किया है कितने शेयर्स पर? फोर लाख पर। तो बेटा जी कितने रुपए कॉल्ड अप है? ट्वेंटी एट लाख। और कॉल्स इन अरियर्स कितना है? एट्टी थाउजेंड। और आउटर कॉलम में आपका कितना आएगा? Twenty seven lakh twenty thousand. गौर से सुनना राजा बाबू, dividend calculation can never be done only on face value, it will be done on paid up capital, that is twenty-seven lakh twenty thousand पर। डिविडेंड किस पर कैलकुलेट होगा? ट्वेंटी सेवन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। जो अमाउंट आउटर कॉलम में दिख रही है उस पर डिविडेंड कैलकुलेट होगा, ये बात भूलना मत कभी भी। Point clear? और अगर कॉल्स इन अरियर्स है और अगर पैसे नहीं आ रहे मंगाने के बावजूद भी, तो कंपनी के पास ऑप्शन होता है उस शेयर्स को क्या कर देने का, फोरफिट। तो शेयर फोरफिट हो सकता है। Is that okay? ये प्रेजेंटेशन सर हमें लगेगा क्या? यस सर। इसकी प्रैक्टिस हम करेंगे क्या? अरे बहुत। ये अभी हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ याद कर रहे हैं जो फाउंडेशन में किया था। तो ये क्या हुआ बेटा जी, सिर्फ प्रेजेंटेशन, इसके बारे में ध्यान रखना। इसमें खास बात बच्चे जो मिस्टेक करते हैं कि उनको ये पता नहीं होता है कि इशूड सब्सक्राइब्ड और सिर्फ ऑथोराइज तक ही हम क्या यूज करते हैं, फेस वैल्यू। उसके बाद में हम किसका प्रयोग करते हैं, जितना पैसा मंगाया उसका प्रयोग करते हैं। Is that okay? MCQ का एक क्वेश्चन पूछू क्या? श्योर हो तुम? ठीक है, सीधे बैठ जाओ। एमसीक्यू का क्वेश्चन एक मार्क। अच्छा तुम बोलोगे कैसे? इधर के बाद में इधर। Uncalled and unpaid is one and the same. Uncalled and unpaid is one and the same. अच्छा, unpaid capital is shown in the balance sheet, uncalled is not shown in the balance sheet. Unpaid is shown in the balance sheet and uncalled is not shown in the balance sheet. That's true. Calls in arrears is unpaid. Unpaid किसको होता है कि जिसको मंगाने के बाद में पैसा नहीं दे रहा है वो है कॉल्स इन अरियर्स, वो है अनपेड। अनकॉल्ड मतलब जो मंगाया ही नहीं है वो अलग। अभी तक इसमें मंगाया ही कितना नहीं है, सिक्स लाख शेयर्स का पैसा अभी तक मंगाया ही नहीं है। ऑथोराइज कितना है, टेन लैक्स, उसमें से कॉल्ड कितना है या इश्यूड कितना है, फोर लाख, मतलब अभी तक अनकॉल्ड कितना है, सिक्स लाख। तो साला ये इधर है ना थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है वो एग्जामिनर। और अनकॉल्ड और एक चीज है, अनकॉल्ड इधर ये भी बोल सकते हो आप, uncalled is my dear friend four lakh into three is also uncalled. Sir why four lakh into three is uncalled? क्योंकि बेटा जी अभी तक हमने पैसा कितना मंगाया, फोर लाख पर कितना, सेवन, अनकॉल्ड कितना है, 4 लाख इंटू 3। तो ध्यान से सुनना, अनकॉल्ड कैपिटल नाम का ये शब्द कंपनीज एक्ट में कहीं डिफाइंड नहीं, कहीं पर नहीं है, बट कुछ ऑथर्स उसको यूज करते हैं just to confuse, confuse the kids between what is paid up and uncalled. So paid up पर डिविडेंड मिलता है, कॉल्ड अप जितना पैसा मंगा लिया है और जो पैसा नहीं मंगाया वो अनकॉल्ड है, बट उसके बारे में कंपनीज एक्ट में कहीं कोई चर्चा नहीं है और ना ही वो कहीं बैलेंस शीट में डिस्क्लोज होता है। कुछ ऑथर उसको यूज जरूर करते हैं। Is that okay? Concept है कॉल्स इन अरियर्स, मतलब कॉल करने के बाद में अगर पैसा नहीं आया तो उसको हम क्या बोलते हैं बेटा जी? Calls in arrears. तो अगर मैं आपसे ये प्रश्न पूछूं इसका आंसर क्या है मुझे बताना। When the money is called and it is not received, it is called as calls in arrears or uncalled capital. It is called as calls in arrears, not the uncalled capital. Uncalled capital ऐसा नाम का कोई शब्द नहीं है। चलो जल्दी से लिख कर ले लो, फिर हम छोटे से ब्रेक के पास जाएँगे और ब्रेक से, ब्रेक के उस पार आगे की पढ़ाई करेंगे। कितने मिनट का ब्रेक होगा? सर थक गए सुबह से पढ़ते पढ़ते, ये बात तो सही है बेटा, थक तो जाओगे, बहुत थक जाओगे, बट एक दो दिन है, थोड़े दिन और टॉर्चर होगा, आदत हो जाएगी। सर कंपनी ऑथराइज कैपिटल बढ़ा सकती है? बिल्कुल बढ़ा सकती है। Sir calls in advance will be included in paid up और not? Thank God मैंने ये कर दिया भाई साहब, ये revision lecture. Calls in advance is not a part of share capital, calls in advance is a part of liability. I repeat again, calls in advance ये शेयर कैपिटल के इसमें कहीं नहीं आता। Calls in advance is a liability. पूरे बताने की क्या जरूरत है, आप खुद सोचो, किसी भी चीज का पैसा एडवांस में मिल गया तो लाइबिलिटी होता है, वो कभी कैपिटल बन ही नहीं सकता। ओके सर, अनकॉल्ड कैपिटल और कॉल्स इन अरियर्स नहीं समझा, बहुत लकी हो, बच गए, क्योंकि अनकॉल्ड नाम का कोई शब्द है ही नहीं। मैं तुमको सिर्फ इतना पूछ लूं कि पैसा मंगाया है, कॉल्ड है और मिला नहीं, तो उसको हम क्या बोलेंगे बेटा जी? कॉल्स इन अरियर्स। उसको अनकॉल्ड नहीं बोल सकते, कॉल्स इन अरियर्स बोलते, इतना ध्यान, बात ध्यान रखना। सर मैं जीडी स्टूडेंट हूं, आपका नंबर दो, eight six double zero three two double zero double zero. Sundar ji मुझे एक बात बताओ, कंपनी फाइनल अकाउंट किया था क्या सर?
आपकी हेयर स्टाइल अच्छी, कितना टाइम लगा ग्रो करने में? मुझे नहीं पता यार, मैंने ध्यान भी नहीं दिया कि हो गए बस ग्रो, और ना मैं उनका कुछ ध्यान रखता हूँ। सर कल सा, कल कौन सा चैप्टर कराओगे? कल से कंपनी फाइनल अकाउंट धीरे धीरे हम रफ्तार से आगे बढ़ेंगे। फॉर्मेट कल देखेंगे, शायद आज ही देख लेंगे फॉर्मेट थोड़ा बहुत। केम छो, love from Gujarat, love from Pune बेटा। तुमको भी देना है क्या? हाँ इनको भी देना है, स्माइल की इन्होंने भी। सर ब्रेक कितना दोगे? अभी तो तुम रोने पर आ गए हो तो देना ही पड़ेगा ज़्यादा। अभी कुछ बच्चे ऐसे हैं कि सर इनको दोनों को डांट दिया, अभी हम कुछ बोले नहीं कि हमारी भी बैंड बजा देंगे। नहीं रे, इतना पापी नहीं हूँ मैं, अच्छा आदमी है मैं। सर ने हेयरकट लंदन में करवाया, अबे मुंह दिया है और उधर टाइपिंग करने के लिए दिया है, तो जो मुंह में आ रहा है बोलो अभी, बेस्ट है। और जो ऐसे ही कुछ भी बोलते हैं ना, फिर मुंह में कुछ भी आ जाता है। बेस्ट है। चलो अभी ब्रेक टाइम शुरू करते हैं आपका। लिख लिया सभी ने? सो 10 मिनट का ब्रेक टाइम, 10 मिनट के उस पार हम मिलेंगे। ये क्लॉक मैंने शुरू कर दी। गाने बजाना है क्या इधर? बट मेरे को बजाने नहीं आता। एक इस तेरे को आता है क्या? ये ऑक्सकॉर्ड लगाना इधर रहेगा तो ऑक्सकॉर्ड, सिर्फ ऑक्सकॉर्ड है क्या? वो सर का है क्या? हाँ ये रहा मोबाइल, मोबाइल में नहीं जाता मेरे। ये किसी के मोबाइल में ही गिरे? हाँ इसमें जाएगा ना, इसमें लगा। ये कौन सा गाना लगा रे?
नीले नीले अंबर।
लगा रहा हूँ, लगा रहा हूँ,
पुराने गाने लगाना सर, बहुत अच्छे लगते
ठीक है। हाँ डार्लिंग,
हैं। ब्रेक टाइम कट करना है क्या?
हाँ
ब्रेक टाइम कट करना है कि पॉज करके रखो?
हाँ पॉज करके रख, ब्रेक टाइम, ब्रेक टाइम बोलते हैं, पॉज करके रख।
सर, अ, ऐसे इशूड और सब्सक्राइब कैपिटल जो है वो अगर ऐसा।
सांसों की गर्मी को, हाथों की नरमी को, मेरा मन तरसाए, कोई तो छू जाए, ऐसा कोई साथी हो। छम छम करता सावन बूंदों के बान चलाए, सतरंगी बरसातों में जब तन मन भीगा जाए। छम छम करता सावन बूंदों के बान चलाए, सतरंगी बरसातों में जब तन मन भीगा जाए। प्यार में नहाने को, डूब ही जाने को, दिल मेरा तड़पाए, ख्वाब जगा जाए। ऐसा कोई साथी हो, ऐसा कोई प्रेमी हो, प्यास दिल की बुझा जाए। नीले नीले अंबर पर चांद जब आए, प्यार बरसाए, हमको तरसाए। ला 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 ला।
In 2023, if you are not using AI for your creating your PowerPoints, then you are wasting 99% of your time. If you are not using AI in your Excel, then you are wasting 95% of your time.
हंसते गाते जहां से गुजर और किसी से ये दिलबर मेरे कब तक मुझे ऐसे ही तड़पाओगे, मैं आग दिल में लगा दूंगा वो कि पल में पिघल जाओगे। दिलबर मेरे कब तक मुझे ऐसे ही तड़पाओगे, मैं आग दिल में लगा दूंगा वो कि पल में पिघल जाओगे। एक दिन आएगा प्यार हो जाएगा। ओ मैं आग दिल में लगा दूंगा वो कि पल में पिघल जाओगे।
ஏண்டா எங்க போற? என் அன்புக்கு நீ தாண்டா ஆளு. வந்து கட்டிக்கடா என் உடம்பெல்லாம் காயது பாரு.
ஏ புள்ள, தமிழ் தெரியாதா? ஹிந்தில.
One second, ah.
पूनम के चांद को घूंघट के नीचे छुपा के लाई तेरे लिए दुनिया से नजरें चुरा के।
पीछे कुआं आगे मेरे खाई, तू ही बता जाऊं मैं कहाँ। मुझको दुआ किसकी लगी भाई, आके पधारा हूँ जो यहाँ।
इल्ले फिकर आजा इधर, बीट पे लगा ले तू ठुमका।
One, two, three, four, get on the dance floor.
One, two, three, four, get on the dance floor.
Booty shake, booty shake, तपंग तू hardcore. Shoulder हिचक मिचक पाड़ी, हिचक मिचक gimme, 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 gimme some more. One, two, three, four, get on the dance floor. Booty shake, booty shake, तपंग तू hardcore. Shoulder हिचक मिचक पाड़ी, हिचक मिचक gimme, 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 gimme some more. हो आंख भी जाने का है फड़के मेरी फड़के मेरी पाई, कुंडली में हो जैसे उल्टी दशा उल्टी दशा आई।
मेरी लटक मटक लटक मटक सी चाल पे जाए भटक भटक ध्यान सभी का, तेरा धड़क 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 दिल ना छुपा हुआ आया बड़ा संत कहीं का।
ओ खतरे की क्यों घंटी लगे, गोरी तेरे कानों का झुमका। One, two, three, four, get on the dance floor, booty shake, booty shake, to hardcore, shoulder, हिचक मिचक body, हिचक मिचक, gimme, gimme, gimme.
Hello hello hello, अच्छा shall we resume now? Yes. क्या हो गया पागल, मैंने लेट लगाया था, कुछ भी झूठी झूठी बातें बात कर। ऑनलाइन लाइव वाले बच्चों आ गए क्या आप? अच्छा, कई सारे बच्चों की कुछ कुछ क्वेरीज थी, वो पहले, अच्छा ये सुनना, तो ये चालू कर दे रे भाई। कुछ कुछ बच्चों की एक क्वेरी थी कि सर सब्सक्राइब्ड और इशूड को अलग-अलग लिखा तो चलेगा क्या? The answer is yes. Data दिया जाएगा क्या? जितना मेरा जानकारी है जनरली डेटा नहीं दिया जाएगा। जनरली सब्सक्राइब्ड और इशूड सेम ही कैपिटल होता है जनरली, जनरली बाय एंड लार्ज आपको दिया जाएगा। तब अगर अलग-अलग दिया गया है तो पहले ऑथराइज्ड आएगा, फिर आएगा सब्सक्राइब्ड और फिर उसके बाद में क्या आ जाएगा इशूड। कुछ बच्चों के बहुत ही भारी क्वेश्चंस आए थे। वो क्वेश्चन है, मैंने क्या बोला, सब्सक्राइब पहले बोला क्या? नहीं मैं पागल हूं, पहले सब्सक्राइब्ड, ए पहले इशूड फिर सब्सक्राइब्ड। मैं सही में मुझे लगा बहुत ही थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस में मर गया था मैं। पहले आएगा इशूड फिर आएगा सब्सक्राइब्ड, ऑथराइज्ड इशूड सब्सक्राइब्ड, पक्का? ये रसगुल्ले बच्चों, सेकंड क्वेश्चन मेरे को ये आया था, बहुत भारी है क्वेश्चन। सर ये सारे फिगर्स अज्यूम्ड है क्या? Yes, so I am answering it for the masses. This all the figures were assumed. The yeah yeah the question was great. The third question which came to me was कि सर ये, अ, क्या, क्या था भाई, वो भी बहुत भारी था। नहीं मतलब इतना भी भारी नहीं था वो, that was logical. अ, ये मेरे को ऐसे क्यों बता रहे हो आप कि शेयर कैपिटल में जो अमाउंट होती है, जो फेस वैल्यू, वो शेयर कैपिटल में जाती है? मैं बोला हाँ। और, अ, जो इशू प्राइस होती है वो कैश में जाती है। मैं बोला हाँ। तो फिर सर इसके आगे क्या होता है? मैंने उसको यही, मैंने उसको यही बोला कि ये मैंने नहीं बताया है। मैंने बताया, किसी को पता चला? मैं सिर्फ अभी सिर्फ इतना बता रहा था भाई, शेयर कैपिटल का मतलब क्या होता है, उसमें फेस वैल्यू जाती है और इशू प्राइस का पैसा जो है वो कहां जाता है राजा बेटा जी, कैश में। I have only spoken that, और वो समझ में आ गया है। उसके आगे कुछ होगा बट मैंने नहीं बताया, उसके पीछे भी कुछ होगा मैंने नहीं बताया वो, क्योंकि वो जरूरत नहीं है। जर्नल एंट्रीज मैंने कहा था कि वो इंपॉर्टेंट नहीं है, तो मैं फिर भी करना है तो करो, मुझे कोई एतराज नहीं है। सिक्योरिटीज प्रीमियम क्यों आता है? Because of law. और एक और एक और एक और एक और एक कौन सी बात थी इसमें बहुत भारी, हाँ, डिविडेंड किस पर दिया जाता है? सो डोंट गेट कंफ्यूज कि dividend is given on the face value. I only said कि dividend is given on the face value. Sir अभी आप पलट गए, आप पेड अप वैल्यू पर बोल रहे हो। Paid up value is also part of face value ना, यस और नो? पेड अप वैल्यू कहां से आई? फेस वैल्यू का हिस्सा है। So hence my dear friend, dividend is paid on paid up value. This line is absolutely correct. Are we now all ready? Yes. अभी मेरी एक बात जरा ध्यान से सुनो। आ, मैं जनरली क्लास में कुछ बातें बोलता हूं और इस बार मुझे ये बोले थे कि सर ये बातें हम थोड़ी सी रिकॉर्ड करेंगे। So I just would like to discuss some small thing with you all which would be relevant for your CA course. तो कल अपनी बात हुई थी, आप यहां से ले सकते हो। सो, कल आप सभी लोगों के साथ में जब मैं बात कर रहा था तब हमने एक बात करी थी स्ट्रैटेजी की, करी थी कि नहीं करी थी? तो तुम्हें पास होने के लिए क्या लगेगा? मैंने ये भी कहा था कि सभी लोग पढ़ाते हैं, मैं कहां पे डिफरेंट हूं? So I said I am having gonna have a great strategy और उस स्ट्रैटेजी पर हम काम करेंगे। तो स्ट्रैटेजी का आज हम पार्ट वन देख रहे हैं, एक छोटा सा, कि स्ट्रैटेजी शुरुआत कैसे होती है और उसमें क्या करना पड़ता है और आपको अपने आप पर क्या काम करना पड़ेगा। तो क्या हम उसके ऊपर बात कर सकते हैं थोड़ी देर के लिए? अच्छा, तो मुझे एक बात बताओ, लॉ ऑफ अट्रैक्शन पर कितने लोग बिलीव करते हैं? लॉ ऑफ अट्रैक्शन पर, अच्छा क्या होता है ये नहीं पता, वेरी गुड, तुम बहुत लकी हो। जिनको पता है उन लोगों में से हाथ ऊपर करो। लॉ ऑफ अट्रैक्शन में कितने लोग बिलीव करते हैं? गुड। सो आप में से कुछ बच्चों ने सीक्रेट पढ़ी होगी या कहीं से पता किया होगा लॉ ऑफ अट्रैक्शन वगैरह वगैरह, है ना? अब मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूं, फॉर एग्जाम्पल, गुड़िया हाथ नीचे कर ले बेटा, कर दिया, हाँ। मैं आप सभी लोगों से एक बात पूछ रहा हूं, अगर मान लो कोई गाड़ी है, उस गाड़ी में किसी बंदे का एक्सीडेंट हो गया और एक्सीडेंट होने के बाद में वो बड़ी तन्मयता से ये बोल रहा है कि हे प्रभु मुझे ठीक कर दो, हो जाएगा ठीक? पढ़ा पढ़ाई। या मैं उस समय उस व्यक्ति को कहूं कि क्या रोते रहता है, उठ चल साले, चलने को चालू कर, I will motivate him, will the motivation work? Motivation will work. मतलब आदमी इधर गिरेला है, मैं उसको बोलेगा चल उठ, उठेगा नहीं, उठ सकता ना। These are some of the problems which you need to understand. जैसे फिजिकल हेल्थ को डैमेज होने के बाद यदि कोई व्यक्ति खड़ा नहीं हो सकता, वैसे मेरी जानकारी में जो चीज मुझे पता चली और जो कल तक मैं आपको बात बोल रहा था कि एग्जाम के पहले आपको डरना नहीं है, क्योंकि डरोगे तो आप सारी चीज को बर्बाद कर दोगे। क्लासेस का हिस्सा 10-15% भी आपको सक्सेसफुल बनाने में काम नहीं आएगा, आगे का हिस्सा काम आएगा। तो that is called as mental health.
Mental health it exist for sure, it's not something out of air. मैं आपको एक बात बताऊं, कभी आप दुखी हो, कोई भी एक्सरे करा लो, आप कुछ भी करा लो, आपकी बॉडी परफेक्टली दिखेगी, बट ये बात पता है कि जिस दिन आदमी दुखी रहता है, he feels insulted, he feels very bad, he will not be able to perform on that day. X-ray निकाल लो, सब कुछ परफेक्ट आएगा। जब शहीद भगत सिंह जी थे और चौरी चौरा का मूवमेंट हुआ और उसके बाद में Gandhi ji called off that quit India movement, Bhagat Singh felt very very bad, sad, right, कि जब एक कोई मूवमेंट था वो कॉल ऑफ हो गया था और उसके बाद में भगत सिंह जी को बहुत बुरा लगा कि why did it was called off, and after that was born a new Bhagat Singh all together. किसी समय में महात्मा गांधी जी को कहीं से बाहर फेंक दिया गया। मेंटल हेल्थ क्या परिणाम करती है जरा विचार करो। किसी ट्रेन में से महात्मा गांधी जी को बाहर निकाल दिया जाता, it was an insult, and thereafter is born a Mahatma Gandhi. So बेटा जी, कई बार लोग काम नहीं कर पाते अपनी मेंटल हेल्थ पर। पहला मुद्दा है कि आपको मेंटल हेल्थ पर काम करना पड़ेगा और तब आपको जाके पता चलेगा कि भगवान कौन है, राक्षस कौन है। और अगर मेरी बात समझते हो तो राक्षस भी आपके अंदर बैठा है और भगवान भी आपके अंदर ही बैठा हुआ है। सर आप क्या बताने की कोशिश कर रहे हो? इतनी सी सिंपल सी बात आपके दिमाग में डाल रहा हूं सर जी। यदि आप बिना किसी एक्सपेक्टेशन के पॉजिटिव रह सकते हो तभी आपका काम होगा। यदि आप कुछ अपने टेंशन को घर से लेके आए हो, मम्मी को जरूरत है, पापा को जरूरत है, मूवी देखी थी ना थ्री इडियट्स, उसमें कम्मू की शादी नहीं हो रही है, पापा को पैरालिसिस है और भिंडी बारह रुपए किलो है, व्हाटएवर, वो टेंशन आया साथ में, तो was he able to study? No. And even in my personal opinion I believe that if you people think negative और if you don't have that positive spirits in you, you can not succeed. आपकी प्रॉब्लम आपको घर पर रखनी पड़ेगी और आपको सिर्फ यहां पर एक चित्त से मस्ती करते करते पढ़ाई करनी की है। I have use two words, एक चित्त मतलब एक ध्यान और मस्ती से। तुम बच्चे हो, मस्ती करते करते पढ़ाई करना। मस्ती का मतलब यह नहीं कि सो जाओ। मस्ती का मतलब, मतलब मैं तुम्हें बताता हूं मैं बचपन में क्या मस्ती करता था। तो सपोज मान लो क्लास में बोर हो रहा है, तो बेंच के नीचे जाने का और सर को पूछने का, सर मी कुठे, या कोई भी मस्ती करो यार। मस्ती का अर्थ अलग है, लेजी का अर्थ अलग है। इस उम्र में जो मैं देखता हूं बच्चों को मस्ती करते हुए देखता हूं। अभी मैं यहां पर कुछ हुआ, कुछ सॉन्ग लगा, मेरे को नाचने में मजा आ रही, मैं नाच रहा था। I don't know at your generation why can a person think like that also, I don't know. गाना बज रहा है, नाचो। नहीं तो मतलब क्या सीरियस बैठ रहे हो ऐसे? क्यों बैठू यार, अच्छा लग रहा था सॉन्ग, नाचो। तुमको भी मैं आज यही सिखा रहा हूं, जब पढ़ाई में आ रहे हो, बोर हो रहा है ना, तो मस्ती करो। एक लास्ट किस्सा बताएगा एटीट्यूड और पॉजिटिव एटीट्यूड क्या होता है, मैंने मेरे लाइफ में कैसे इंप्लीमेंट किया, और फिर हम आगे बढ़ेंगे। इसमें और भी बहुत टेक्निकल जा सकता हूं, बट मुझे आज टेक्निकल बात नहीं करनी। धीरे धीरे। तुम्हारी लाइफ किसकी बनी हुई है? तुम्हारी लाइफ किसकी बनी हुई है? भाई साहब इतना सीधा क्वेश्चन नहीं आ रहा। तुम्हारी लाइफ किसकी बनी हुई है? किसी से भी नहीं। मैं, मैं रुकूंगा नहीं जब तक मुझे कोई बकवास आंसर और ना मिल जाए। तुम्हारी लाइफ किसकी बनी, मुझे पहले समझने तो दो, तुमको क्या समझ में आता है। अरे ऑनलाइन वाला भाई, तुम्हारी लाइफ किसकी बनी हुई है? हाँ, अरे किसकी बनी हुई है तुम्हारी लाइफ? हाँ, कुछ समझ है क्या बोला? हे कश शपथ है तुला सांग क्या है? नहीं, नहीं बोलना क्या? कार्बन बेस्ड मॉलिक्यूल बेस्ट है। That's, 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 that's right. ये मैं मजाक नहीं उड़ा रहा हूं, बहुत भारी। और किसकी लाइफ बनी है भाई? तुम्हारी लाइफ किसकी बनी? अरे फेंक फेंक जल्दी फेंक। हाँ, साइंस वाले नहीं, जो तू कॉमर्स वाला, तेरे को क्या लगता है किसकी लाइफ बनी हुई थी? तुम्हारी बॉडी शायद कार्बन बेस्ड मॉलिक्यूल है, बट जब तुम इधर आए हो तो तुम्हारी लाइफ मुझे लगता है टाइम से बनी हुई है। आने का समय और जाने का समय तुम्हारे हाथ में नहीं है, बीच का टाइम तुमको मिला है और बोला एंजॉय कर। So can I say you have a limited time? You have a limited time. So I was, when I became my chartered accountancy course में कंप्लीट हुआ, और तो मैं क्या बोलते हैं टीचिंग में मैं बाय चांस नहीं हूं इधर, मैं बाय चॉइस हूं। मुझे पता था कि मुझे टीचिंग में ही जाना है। तो मेरे संघर्ष में जब कुछ पैसा नहीं था तब भी मैं टीचर ही था। मतलब I have been a teacher. So I was a corporate trainer in between. After I qualified CA, so I was a corporate trainer. I used to teach ACCA student. उस केस में क्या होता था कि जीवन में फर्स्ट टाइम फ्लाइट में बैठा मैं, जॉब मिला था, और फिर रेगुलरली बैठने लगा कि because I was a good teacher, so I used to teach well corporate trainer में। तो दिल्ली, मुंबई, गुड़गांव, चेन्नई, कोलकाता, बेंगलोर, हैदराबाद, यहां पर जाके मैं टीचिंग करता था। साधारण आदमी एकदम। उधर जाने का मैंने फर्स्ट टाइम कॉफी पी और मुझे पता नहीं कॉफी में शक्कर ऊपर से डालते हैं। हमारी माँ कॉफी कैसे बनाती थी और मुझे वही पसंद थी, शक्कर डालो, दूध डालो, कॉफी डालो, हिलाकर पी जाओ, सिंपल। वहां पर बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस थी। एक गलती से कॉफी ले ली, भेंडी वो भी इतनी महंगी, तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपए की कॉफी, और वो पिया मैं, जान निकल गई भाई, इतनी खारी कौन पी है, नहीं पी पा रहा मैं। और उधर एयरपोर्ट की एक प्रॉब्लम है, तुम बस में भी जाओगे तो लोग तुमसे बात करने के लिए तैयार हो जाते हैं, तुम ट्रेन में भी जाओगे तो लोग बात करने के लिए तैयार हो जाते हैं। एयरपोर्ट पे पता नहीं क्या गुर्मी है, लोग बात नहीं करते यार एक दूसरे से, they don't even smile. This is the problem of airport. मतलब सब सुपर रिच क्लास लोग आते हैं ना, अब अपने जैसा गरीब पहले पहले रिच रिच बना है तो जाएगा तो उधर देखेगा तो प्रॉब्लम है। अब भेंडी मेरी जिंदगी हो गई झंड, क्यों एक तो सुबह उठ जाओ और उसमें फ्लाइट हो गई डिले, उधर कोई बात करने को तैयार नहीं, और सुबह की ताजा ताजा नींद आ रही है और उधर सोने को जगह नहीं, क्योंकि सोने की जगह नहीं होती साला वहां पे कोई। और ऐसा भी नहीं कि कहीं पे बिछा के बस स्टैंड में और ये, ये इधर सो गया वैसा सो जाए, यार गंदा लगता है यार, नहीं सोया हम। अब जिंदगी किसकी झंड हो रही थी मुझे पता चल गया, मेरी। और मेरी जिंदगी का टाइम है लिमिटेड, मैं नेगेटिव हो नहीं सकता, मुझे रहना पड़ेगा पॉजिटिव। क्या किया जाए, मैंने एयर होस्टेस को देखना शुरू कर दिया। तुम, तुम, तुम मुद्दे को समझे नहीं हो अभी तक, मैं तुम्हें थोड़ा सा और समझाता हूं मैंने क्या किया। मैं तुमको समझाता हूं मैंने क्या किया। मैं बहुत डिटेल में गया। मेरे बॉयज इस बात को समझते हैं, बॉयज जब हम हमारी, हमारी एज में होते हैं, अब मैं बात करना उचित नहीं है, बट हम ऐसे दस में से रैंकिंग देते हैं। मुझे पता नहीं अभी ये चलता है कि नहीं। तो हुआ क्या था कि रैंकिंग देने के कुछ पैरामीटर्स होते हैं जो मैं बता नहीं सकता। वो कॉलम था लेफ्ट, जहां पर मेरे कॉलम बनाए, ऐसे टेबल बनाया था, ऐसे कॉलम बनाए थे, ये ये पैरामीटर है, और राइट साइड में कॉलम बने थे अलग अलग कंपनियों के एयर होस्टेस। जो मेरी जिंदगी झंड थी, मैं तुमको बता दूं, मेरी जिंदगी एकदम पावरफुल हो गई, क्योंकि अब मुझे नींद नहीं आ रही थी, अब मैं ढूंढ रहा था कहां पे कौन है इधर। और कभी-कभी इतनी बड़ी प्रॉब्लम दो तीन एक साथ में आ गई, सभी पैरामीटर पर गेज कर कर लिखना, प्रेशर, बाप रे बाप, but still I did it a great job. Hey boys and girls, इतना ही बात ध्यान में रखना, पुणे में आए हो, पढ़ाई मस्ती के साथ ही हो सकती है। तुम्हारे <laughs> तुम्हारे पास जो टाइम है जिंदगी का वो लिमिटेड है। इस लिमिटेड टाइम को बहुत अच्छे से मस्ती कर कर जी के जाना, दुखी होकर मत जाना। एंड दैट्स what उस जमाने में किंगफिशर थी।
<laughs> तो ये सब चीजों का ध्यान रखना। I hope you will do it well. ठीक है, अभी आगे बढ़े। थैंक यू सो मच बड़ी। Here we go. Sir दिल देखे की रेटिंग इसका गंदा कटा है बेचारे का। बेचारे ने ना रेटिंग देखी थी, दिल दे दिया था, फिर वो भी चली गई। चलिए अभी, हाँ सर आपकी शादी हो रखी है? Yes, I am married with a daughter.
Aishwarya बुलाना है।
Aishwarya is my ex. ऐसे ना, हाँ, हो गया, हो गया। अभी हम कंपनी फाइनल अकाउंट का फॉर्मेट करने वाले हैं, ठीक है। बट जिंदगी झंड होने के पीछे रीजन सिर्फ और सिर्फ आप ही हो सकते हो, है ना। Company final account, so company final account का फॉर्मेट दिया गया है, कंपनीज का फॉर्मेट दिया गया है, क्योंकि इसमें पब्लिक का पैसा लगा हुआ है, तो इसका फॉर्मेट दिया गया है इन शेड्यूल 3। विच 3? शेड्यूल 3। शेड्यूल 3 क्या है? ये कंपनीज एक्ट के साथ आया हुआ एक शेड्यूल है। Is that okay? So schedule 3 के हिसाब से ये बनता है, और schedule 3 is a part of companies act, जो बेर एक्ट है, उसके अंदर इसका फॉर्मेट दिया हुआ है। राजा बेटा जी, इस शेड्यूल 3 के दो पार्ट्स है, part A and part B. Okay, so बेटा जी, कुछ कंपनीज जिनके ऊपर भारत में आज के तारीख में कुछ कंपनीज के ऊपर इंड एएस अप्लाइड है और कुछ के ऊपर एएस अप्लाइड है। तो भारत में आज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के कितने टाइप है? दो कम से कम आप बोलोगे, एक है इंड एएस और एक है एएस। सो जब हम इंड एएस और एएस के बारे में बात करेंगे तब ठीक है, बट राजा बेटा जी आप जब शेड्यूल 3 की बात कर रहे हो तो आप जाहिर सी बात है आप जाओगे लिस्टेड कंपनीज को डाउनलोड कर कर उनका फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखोगे। सो राजा बेटा जी इंड एएस कंप्लायंट कंपनीज का जो शेड्यूल 3 है वो अलग है in comparison to the companies which do not follow Ind AS. फिर से दोबारा बता रहा हूं, रिलायंस इंडस्ट्रीज क्या है? कंपनी। एसबीआई क्या है? पक्का? फिर एचडीएफसी क्या है? ओके, सुजलॉन क्या है? कंपनी। टीसीएस क्या है? कंपनी। ये सारी कंपनी लिस्टेड है और इनको इंड एएस अप्लाइड है। क्या अप्लाइड है? Ind AS. तो मैं आपको कुछ शेड्यूल 3 पढ़ाऊंगा अभी, वो शेड्यूल 3 अगर जाकर आप इन कंपनियों का जाके चेक करेंगे तो मैच नहीं होगा। क्यों नहीं मैच होगा? क्योंकि वो इंड एएस कंप्लायंट है और हम जो शेड्यूल 3 देख रहे हैं वो किसका देख रहे हैं? जो एएस फॉलो करने वाले हैं। तो आपके इंटरमीडिएट के syllabus में क्या है? अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स है। ये एकदम सिंपल भाषा में मैंने बताया। जैसे ही हम उस समय जाएंगे कि जिसके अंदर हम टर्नओवर बेसिस, कौन सी इंड एएस कंप्लायंट है, कौन सी है, तब हम समझ जाएंगे। तो कितने प्रकार के एएस है अभी भारत में? दो। एक कौन सा है? इंड एएस, और एक कौन सा है? एएस। क्या मैंने आपको यह बताया कि कौन इंड एएस फॉलो करता है? कब बताया? क्या मैंने ये बताया कि कौन सी कंपनी एएस फॉलो करती है? मैंने नहीं बताया। मैं सिर्फ इतना बताने की कोशिश कर रहा था। प्लीज ये बात को समझो, मेरे को क्वेश्चन मत पूछना, क्योंकि मैंने जो बताया नहीं वो बता दूंगा कैसे अभी। मैंने सिर्फ इतना बताया कि आपके शेड्यूल 3 दो प्रकार के हैं। अब दो प्रकार के बोलेंगे तो तुम मेरी जान खाओगे, क्यों दो प्रकार के बताओ? तो मैंने बताया एक उनके लिए जो इंड एएस कंप्लायंट है और एक उनके लिए जो एएस फॉलो करते हैं। सो यस, सो अगर आप पब्लिक डोमेन में किसी कंपनी के फाइनेंशियल्स निकाल कर देखोगे, क्योंकि तुम्हें बहुत अच्छी बात है कि तुम जाओगे और इंटरनेट पर जाके सर्च करोगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट टीसीएस के, इसके उसके, तो मैच नहीं करने वाले जो फॉर्मेट मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं। क्यों नहीं मैच करेगा? क्योंकि वो इंड एएस कंप्लायंट है और हमारे syllabus में कौन सा है? AS compliant. सांस लो, वापिस से बताऊं कितने एएस के टाइप है, फिर सांस छोड़ना, एक इंड एएस और एक एएस। हमारे syllabus में क्या है? अभी सांस छोड़ दो, एएस है पक्का। तो जो एएस फॉलो करती है उनके लिए जो शेड्यूल 3 वो अलग है, और जो इंड एएस फॉलो करते हैं उनके लिए शेड्यूल 3 अलग है। अच्छा, जब तुम कहीं जाकर लिस्टेड कंपनी की बैलेंस शीट निकाल कर देखोगे तो क्या वो हमारे बैलेंस शीट के साथ मैच होगी? बेस्ट है। सो राजा बेटा जी, अभी हम जो पढ़ रहे हैं वो normal non Ind AS following company के लिए पढ़ रहे हैं। एग्रीड? ओके। सो बेटा जी, शेड्यूल 3 में दो चीजें बताई गई है, वैसे तो चार है बट तुमको खूब में बता देता हूं, दो है। पहला है बैलेंस शीट, फिर दूसरा है statement of P and L. कौन सी चीजें बताई गई है? बैलेंस शीट, और फिर दूसरा कौन सा है? Statement of P and L. So बेटा जी, शेड्यूल 3 ऐसे होती है, बैलेंस शीट एज ऑन, और फिर ऐसा कुछ बनता है, और फिर ऐसा कुछ बनता है, और फिर ऐसा कुछ बनता है। इसको बोलेंगे करंट ईयर और इसको बोलेंगे प्रीवियस ईयर। कभी भी ध्यान में रखना, करंट ईयर के फिगर्स पहले आएंगे, प्रीवियस ईयर के कंपैरेटिव फिगर लेटर ऑन आएंगे। इधर बनेगा नोट्स और इधर बनेगा पर्टिकुलर्स, और मेरे रसगुल्ले बच्चों ये बन गई बैलेंस शीट। आपको ज्यादा बात नहीं, फिल इन the blanks ही है, ठीक है। तो बैलेंस शीट का फॉर्मेट बताओ, particulars, note number, current year, previous year. अब नोट नंबर क्या है? जैसे आप वर्किंग नोट बनाते हो वैसे नोट नंबर है, ठीक है। इसके अंदर फर्स्ट पार्ट बनता है चल जुट्टे, ये फर्स्ट पार्ट ऐसे बनता है, इक्विटी एंड लायबिलिटीज। इसको कर दूं अंडरलाइन, फिर उसके अंदर बनेगा पार्ट 1 शेयर होल्डर्स फंड। अच्छा, शेयर होल्डर्स फंड में और भी चीजें हैं, बट मैं आपको पढ़ाऊंगा इंटरमीडिएट के एंगल से, जितना रिलेवेंट है वो पढ़ेंगे हम। तो पहला है शेयर होल्डर्स फंड, उसके अंदर फर्स्ट आइटम है शेयर कैपिटल, ओके, उसकी बनेगी नोट नंबर 1 और बी बनेगा रिजर्व्स एंड सरप्लस। कुछ बच्चे ये बोल रहे हैं कि सर जो शेयर होल्डर्स फंड या शेयर कैपिटल है वो भी तो लाइबिलिटी है। गलत बात, अब बड़े बनो। लाइबिलिटी और कैपिटल का डेफिनेशन अलग अलग है। Capital belongs to owner, liability belongs to outsider. Liability is a present obligation because of a past event from which future economic और from which economic outflow of resources is expected, जिससे पैसा बाहर जाएगा। एग्रीड बेटा जी? लाइबिलिटी अलग होती है, कैपिटल अलग होता है। जो पहला मुद्दा होता है, जो पहला पोर्शन है हमारे इसमें बैलेंस शीट में, वो ओनर को बिलोंग करता है, और ओनर को बिलोंग करने वाली चीजों का नाम क्या है? शेयर होल्डर्स फंड, जिसका फर्स्ट पार्ट है शेयर कैपिटल, दूसरा पार्ट है रिजर्व्स एंड सरप्लस। फिर आती है लाइबिलिटी, फिर क्या आती है? लाइबिलिटी, और लाइबिलिटी का नाम लिखेंगे हम नॉन करंट लाइबिलिटी। सही बोल रहा हूं? नॉन करंट लाइबिलिटीज के बच्चे हैं चार। कितने बच्चे उसके? चार। पहला वाला है लॉन्ग टर्म बोरोइंग, फिर कौन सा है? डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी। कितना प्यारा बच्चा है ये, डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी, इसको हम बोलेंगे डीटीएल। तीसरा आइटम है C, very good, other non current liability. और रसगुल्ले बच्चों आएगा डी, लॉन्ग टर्म प्रोविजन। बोलो बे हाँ, एग्रीड। सो बेटा जी मुझे एक बात बताओ, तो नॉन करंट लाइबिलिटी के कितने बच्चे? चार। फिर उसके नीचे आता है 3 करंट लाइबिलिटीज। करंट लाइबिलिटीज में बेटा जो शॉर्ट टर्म होती है वो लॉन्ग टर्म का आप पार्ट बना सकते हो। जो लॉन्ग टर्म बोरोइंग है उसका क्या बना देंगे? Short term borrowing, से यस। और बेटा जी डीटीएल नहीं होता नीचे, DTL is what my deferred tax liability, DTL नहीं होता है। तो बी मैं बता दूंगा ट्रेड पेबल, बोलो क्या बोल देंगे? Trade payable. फिर सी बन जाएगा अदर करंट लाइबिलिटी, और लास्ट वाला क्या आ जाएगा? डी, शॉर्ट टर्म प्रोविजन। तुम्हारे दिमाग को पूछो, तुम्हारा दिमाग कहीं भटक रहा है क्या कि इसका मीनिंग क्या है उसका मीनिंग क्या है? तो दिमाग को बोल येड़े अभी तक ये बताया ही नहीं है, अभी हम क्या देख रहे हैं, सिर्फ फॉर्मेट। अपने दिमाग को पूछो ये कैसा लग रहा है, तो दिमाग बोलेगा यार अभी तो डर लगने लगा है, बहुत बड़ा हो गया है। तो तुमको बताऊं अभी एक पेज और लिखना बाकी है, इसलिए मैंने शुरुआत में बोला था ये सिर्फ फिल इन द ब्लैंक्स है। ओके, तो फिल इन द ब्लैंक्स करने के लिए पहले इतना याद कर लेंगे, सबसे इजी जो सबको आएगा, गरीब से गरीब बच्चे को। Feel good format, particulars, note, current year, previous year. Wow. फिर इसके दो हिस्से ना, तीन हिस्से, कितने करेंगे? नहीं, बात ही नहीं करने वाले। कितने हिस्से? तीन। पहला है कैपिटल का, दूसरा है नॉन करंट लाइबिलिटी और तीसरा है करंट लाइबिलिटी, बराबर है? तो जो पहला वाला है उसको क्या लिखेंगे? शेयर होल्डर्स फंड, उसके दो बच्चे, share capital and reserves and surplus. जादू तेरी नजर। लेक्चर चालू है क्या? तो फिर बोला काहे को नहीं तू? मेरे को लगा बंद हो गया। सो, पहला वाला कौन सा है बेटा जी? इक्विटी एंड लाइबिलिटीज। उसके अंदर फर्स्ट वन है शेयर होल्डर्स फंड, ओनर का पैसा। किसका पैसा? ओनर का। तो पहला वाला कौन सा आएगा? Share capital. फिर दूसरा कौन सा आएगा? Reserves and surplus. ओनर को दो चीजें ही रहती है, शेयर कैपिटल और रिजर्व्स एंड सरप्लस। ठीक है, समझ में। फिर आती है नॉन करंट लाइबिलिटी। मुझे पूछो नॉन करंट लाइबिलिटी क्या है, बोलो क्या है? Which is not current liability. हंस क्या रहे हो कमीनो, यही डेफिनेशन है। जब भी स्टैंडर्ड को ब्लैक और व्हाइट ही बताना होता है, ग्रे नहीं बताना होता है, तब वो क्लियरली ऐसे बोलता है जो करंट नहीं है वो नॉन करंट है, जो नॉन करंट है वो करंट नहीं है। क्लैरिटी? सो राजा बेटा जी, करंट लाइबिलिटी किसको बोल सकते हैं या नॉन करंट किसको बोलते हैं, ये डेफिनेशन में हम देखेंगे। अभी के लिए सिर्फ आप बुद्धि में इतना डाल दो, जो 12 महीने के बाद में पेमेंट होगा, 12 मंथ्स लेटर, उसको क्या बोलेंगे? Non current. ये कल लिखेंगे तो चलेगा। नॉन करंट क्या है? ठीक है, अभी तो नॉन करंट है और करंट है। नॉन करंट के बच्चे कितने हैं? 4। और करंट के बच्चे कितने हैं? 4। नॉन करंट में पहला वाला क्या होता है? लॉन्ग टर्म बोरोइंग। इधर क्या होता है? शॉर्ट टर्म बोरोइंग। इधर डीटीएल, इधर ट्रेड पेबल, इधर अदर नॉन करंट लाइबिलिटी, इधर अदर करंट लाइबिलिटी, इधर लॉन्ग टर्म प्रोविजन, इधर शॉर्ट टर्म प्रोविजन। समझे? सो अब इसको याद किए बिना हम आगे नहीं जाएंगे। हमको सर, हाँ सर आपने आवाज लगाई, तीसरा आइटम ठीक है, पहला वाला बताओ, आ, कितने कितने लोग हैं? अच्छा आपने आइटम लगाई, तीसरा आइटम है करके, हाँ ठीक है, अभी मेरे को समझा क्या कनेक्शन था। अरे यार कितने बैलेंस शीट में आइटम? तीन है। हाँ फॉर्मेट आ गया। चलो बच्चों, बच्चों जल्दी से बताओ कौन सा फॉर्मेट है? Current year and previous year. अच्छा तो पहला इक्विटी एंड लाइबिलिटीज लिख देंगे, ये तो मेरे को आता है। फिर वाह कितना क्यूट है, तू देख मत बोल। दूसरा शेयर होल्डर्स फंड, उसमें फर्स्ट शेयर कैपिटल, फिर, फिर नॉन करंट लाइबिलिटी फर्स्ट, फिर डीटीएल, सीधा बैठ डीटीएल, फिर अदर नॉन करंट लाइबिलिटी, फिर लॉन्ग टर्म प्रोविजन। नीचे गए तो करंट लाइबिलिटी में शॉर्ट टर्म, फिर ट्रेड पेएबल, फिर अदर करंट लाइबिलिटी और फिर शॉर्ट टर्म प्रोविजंस। हैप्पी? आज तुम यहां से तभी जा सकते हो जब आप इसको याद कर लोगे पूरा। असेट्स, बच्चों में खुशी की लहर, ठीक है। अभी मैंने क्या बताया, असेट्स। असेट्स के दो हिस्से, दो बच्चे बेटा उसके, एक है non current, non current asset, अब जाहिर सी बात है दूसरा तो तुमको आएगा, बेस्ट है। टू है करंट असेट, ओके। अब अगर आप नंबरिंग सही से समझ रहे हो तो जो जो हेडिंग है उसको वन टू लिखते हैं हम, वन टू, और उसके बाद में जो सब हेडिंग बनेगी वो क्या लिखेंगे, A B. So non current asset में ऐसा लिखा मैंने ए, चुप झूठे। फिर मैंने लिखा इसका बच्चा छोटा सा टुई, ठीक है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, इसको बोलते हैं पीपीई। दूसरा तू, छोटा तू, ओके, इनटेंजिबल, इनटेंजिबल असेट्स। फिर इसके नीचे आएगा ती, हम लिखेंगे कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस। जैसे तुम कौन हो, CA in progress, CA work in progress नहीं हो। मैं कौन हूं, सीए, तुम सीए वर्क इन प्रोग्रेस, आधा बना हुआ माल। तुम्हारे केस में आधा भी नहीं बोल सकते, पाव छटाक बना हुआ माल, फाउंडेशन पास। और क्या बोलेंगे यार, उससे ज्यादा थोड़ी ना, ठीक है ना। फोर्थ आइटम आएगा बेटा जी कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस के बाद में इंटेंजिबल अंडर डेवलपमेंट।
वाह, तो इधर पहले क्या बना? पीपीई, क्या बोलते हैं? पीपीई। पीपीई के नीचे मतलब एक्चुअली पीपीई भी एक खुद भी एक आइटम है, बट उसके नीचे कितने आइटम लिखते हैं और हम तीन, या हम बोल सकते हैं चार आइटम है totally at point number A. ठीक है, फिर B non current investment, non current investment cess, फिर सी डेफर्ड टैक्स असेट्स, हाँ, फिर लोन्स एंड एडवांसेस डी, अरे ये कौन सा पेन है, डी लोन्स एंड एडवांसेस, और फिर E other non current asset. हम्म, मैं तुमको बता दूं नॉन करंट के कितने बच्चे? पांच। तो पता है मुझे अभी ब्रेक के बीच में कोई एक आया और मुझे बोला, और मुझे क्या बोला पता है क्या? सो CA Inter थोड़ा सा टफ लगता है, तुम्हारे चेहरे देखकर भी ऐसे ही लग रहा है, सॉरी सब याद करना पड़ेगा क्या? तुम थोड़ा सा रिलैक्स हो जाएंगे क्या? शोल्डर को रिलैक्स छोड़ दो, है ना? हाँ ठीक है। अब ऐसा समझ लो अगर ये नहीं किया, ठीक है, तो सोलह सोमवार किए हुए का कोई फायदा नहीं है, कुछ नहीं होता सोलह सोमवार से। इसके ऊपर अब फोकस करेंगे और मैं याद करा के छोड़ूंगा आपको, ये पक्का है। बस मुझे ये बात समझ नहीं आ रही है कि यार ये असेट में पांच आइटम होते हैं क्या? गिनो मत कमीनो, पांच ही है, ई लिखा है मैंने, मुझे पता है तुम गिनने लगे थे कमीने। अच्छा, असेट्स में पांच आइटम होते हैं क्या? अब इसको कैसे करेंगे? पहला, पहला मैं धंधा चालू करूंगा तो मुझे क्या चाहिए? मशीन्स, पीपी। फिर मैं पैसा कमाऊंगा और चुपके से करूंगा इन्वेस्टमेंट। फिर मेरे को देखेगा टैक्स का डिपार्टमेंट, मुझसे मांगेगा टैक्स। हाँ स्टोरी चल रही है। धंधे के लिए मुझे क्या चाहिए? पीपीई। बोले भैया। फिर मुझे चाहिए, मुझे क्या करना है? इन्वेस्टमेंट। फिर वो टैक्स वाला आदमी मुझे देख रहा है, टैक्स। चौथे लेवल पर मेरे रिलेटिव भी आ गए टैक्सेशन वाले के साथ में, बोले मुझे लोन दो, लोन्स एंड एडवांसेस। सेस, इनसे छुपा कर हम कहीं और इन्वेस्टमेंट करेंगे, other, other non current asset. ठीक है, धंधा चालू हो गया क्या? हाँ, तो तुम्हारे पास क्या है? बोलो तुम्हारे पास क्या है? PPE, property plant and equipment. फिर तुमने क्या किया? इन्वेस्टमेंट। वाह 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 वाह। कौन बोला? टैक्स वाला।
ऐसा करके कौन बोला? टैक्स वाला। तो वो आया DTA, deferred tax asset. Relative भी आकर खड़े हो गए, हमें भी दीजिए लोन्स एंड एडवांसेस। फिर क्या हुआ? आपने चुपके से कहां इन्वेस्ट किया? Other non current asset. Happy? एक धमपुड़िया। पीपी के चार बच्चे होते हैं, भारत में कॉमन है, वेरी नॉर्मल। पीपी के कितने बच्चे? चार। एक खुद पीपीई। हाँ, पहला हेडिंग जो है ना वो खुद क्या लिखेंगे? पीपीई। दूसरा है इनटेंजिबल, जिसको हाथ लगा सकते वो टेंजिबल, और जो बच्चा बोला उधर दिल, वो इनटेंजिबल, बराबर है। तो पहला कौन सा? टेंजिबल, मतलब property plant and equipment. Intangible मतलब कॉपीराइट, गुडविल, पेटेंट वगैरह वगैरह। थर्ड है, ये चीजें बनती कैसे है? धीरे धीरे। सो एक बिल्डिंग बन रही है, निर्माण हो रहा है, तो उसको क्या बोलेंगे? Capital work in progress. और चौथा वाला क्या बोलेंगे? Intangible under development. SPC की ऐप बन रही है, क्या बन रही है? ऐप, तो उसको क्या बोलेंगे? Intangible under development. बंद करो रे प्लीज, मेरे से गलती हो गई। अरे नहीं बता सकते, अश्लील है साले, इधर कुछ भी लिख देते हैं, वो तो भाग जाएगा इधर, मैं फंस जाऊंगा साला। मैं बोलते ही, बोलने के पहले पढ़ना पड़ता है मुझे यार, बेशरम लोग साले। मैं, मैं आपसे पूछूं, असेट साइड के कितने आइटम है, कितने बच्चे हैं? पांच। कितने प्यारे हो तुम। अच्छा, पहले तुम क्या करोगे? पीपी। फिर क्या करोगे? इन्वेस्ट करोगे क्या? फिर वो कौन आया? टैक्स डिपार्टमेंट वाला। ओ बहुत पैसा है तेरे पास, इन्वेस्टमेंट भी किया है। फिर जैसे ही वो टैक्स वाला आया, तुम्हारे वो भी आगे खड़ा, हमारा पण दिया, उसको क्या बोलते हैं? Loans and advances. इनसे छुप कर तुमने इन्वेस्ट किया। Other non current asset. PP के चार बच्चे खुद, फिर जो दिखता नहीं है, बराबर है ना। तीसरा जो बन रहा है, कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, और चौथा इंटेंजिबल असेट, तुम्हारा भी बन रहा है। अरे I am saying career दिखता नहीं है, नहीं बन रहा है, करियर बन रहा है तुम्हारा, या ठीक है, मत मानो। अब तुम मुझे, मुझे देख लो, मुझे देखकर ऐसा मेरा सीए दिख रहा है तुमको? इंटेंजिबल है, तुम्हारा करियर भी बन रहा है, इंटेंजिबल है, ध्यान रखो उसके पास, अवेयरनेस रखो, नहीं तो पता नहीं और कुछ बन जाएगा।
अरे मैं कसम खा के बता रहा हूं, सच बता रहा हूं मैं तुमको, करियर बनते वक्त दिखता नहीं है। हाँ, इसलिए ध्यान रखना, सजग रहना कि सीए की दिशा में जा रहे हो, नहीं तो कहीं गुम जाओगे इधर उधर। सर दूसरा वाला चालू करते हैं अभी, सच्ची दूसरा वाला टू। सर ऐसे देखे मेरे पास करंट। सर पिछली बार क्या हुआ, थोड़ी देर पहले मैं सीरियसली पढ़ाया थोड़ा, फिर बच्चे ऐसे हो गए थे ना कि खाना खाया हुआ सब ऐसा, फिर मैं बोला नहीं अभी मेरे को फॉर्मेट याद करा के भेजने का है, तो बोला थोड़ा सा तुम्हारे साथ बात करते करते करते, तो बोला दूसरा वाला कौन है, करंट असेट। करंट मतलब जो 12 महीने के भीतर आपको पैसा मिल जाएगा। अभी के लिए इतना डेफिनेशन काफी है। अब मुझे पूछो करंट के कितने बच्चे हैं, तो बोले 5, थोड़ा सा लीनियंट होते 6, थोड़े से पुराने भारत में चलते हैं। <laughs> कितने बच्चे हैं करंट के? 6। चलो मैं जो एक बात बताऊं, शेयर होल्डर्स के कितने बच्चे हैं? 4 तेरे साथ है क्या? शेयर, शेयर होल्डर्स के कितने बच्चे? 2। नॉन करंट लाइबिलिटी के कितने? 4। करंट के कितने लाइबिलिटी के? 4। नॉन करंट असेट के कितने? 5। और फिर करंट असेट्स के कितने? ये भारत की प्रगति दिख रही है। पहले 2 थे, फिर 4 हुए, फिर 4 हुए, फिर 5 हुए और फिर 6। आज गर्व है हमें। ठीक है, आगे बढ़े अभी। तो ये 6 बच्चे कौन से कौन से? तो कुछ ऊपर से ही आते हैं। ये जो पीप, अरे जो पीपी है, जो अरे सुनो, जो पीपी है वो करंट नहीं बन सकती, वो नॉन करंट ही रहती। बट जो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है वो करंट इन्वेस्टमेंट बन जाता है। से यस, वाओ, तो ये करंट इन्वेस्टमेंट बन गया। तो ऊपर से आए गए माल जो है वो कौन सा आएगा? Current investment. और राजा बेटा जी लास्ट के 2 आइटम भी, मतलब कौन सा? ई एफ, ई और एफ, 6 हो गए ना। ई वाला कौन सा आएगा पता है क्या? लोन्स एंड एडवांसेस का short term loans and advance, बोलो हाँ। और ये कौन सा हो जाएगा? Other current assets. बेटा लिखने की पद्धत समझिए आपको कि मतलब ऊपर का पीपी था वो नीचे नहीं आता है, जो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट है वो नीचे आ जाता है, उसको क्या बोलते हैं हम? Current investment. और राजा बेटा जी लास्ट के जो 2 आइटम है ऊपर के नॉन करंट के, वो भी करंट में आ जाते, बट जो नॉन करंट था वो क्या बन जाएगा? करंट। तो हमने बोला short term loans and advances, और क्या बोला बेटा जी? Other current asset. क्या मेरे रसगुल्ले बच्चों तक ये बात पहुंची? अभी आपको अगली 3 चीजें बताऊं क्या? आपके पास होगा स्टॉक, इन्वेंट्री, इन्वेंट्री को बेचोगे तो क्या बनेगा? ट्रेड रिसीवेबल, और ट्रेड रिसीवेबल से क्या आएगा? कैश। तो तुम्हारे तीन आइटम और आ गए। बी इन्वेंट्रीज माने stock, C trade receivable, D cash and cash equivalent. Sequence याद हो गया? ठीक है, अभी ये पूरा खत्म हो गया है असेट्स, टेंशन हो, इसके नीचे कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी आता है, बट मैं अभी नहीं बताऊंगा। तो पूछिए आपको बैलेंस शीट का फॉर्मेट आता है अभी अपने को? आता है, आता है। पहले ये इक्विटी एंड लाइबिलिटी, उसमें शेयर होल्डर्स फंड, उसके अंदर शेयर कैपिटल, फिर रिजर्व्स एंड सरप्लस, फिर दूसरा क्या रहता है? नॉन करंट लाइबिलिटी, उसके अंदर लॉन्ग टर्म बोरोइंग, उधार लिया, डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी डीटीएल, फिर third other non current liabilities और लॉन्ग टर्म प्रोविजन। हैप्पी? नीचे गए जो लॉन्ग टर्म है वो क्या बने? Short term. Long term borrowing बन गई शॉर्ट टर्म बोरोइंग। डीटीएल नीचे नहीं आता है तो क्या आता है? ट्रेड पेबल। और जो अदर नॉन करंट लाइबिलिटी थी वो बन गई अदर करंट लाइबिलिटी, और जो लॉन्ग टर्म प्रोविजन था वो बन गया शॉर्ट टर्म प्रोविजन। फिर हम नॉन करंट असेट के पास पहुंचे, उसके कितने बच्चे? पहला वाला क्या है? तुम्हारा धंधा चालू करना है, पीपी, फिर इन्वेस्टमेंट, फिर डेफर्ड टैक्स एसेट, पूरा बोलो ना लाइगो, डेफर्ड टैक्स असेट, फिर वो रिलेटिव आ गए, बोलो loans and advance, loans and advances बोला नहीं, अदर नॉन करंट लाइबिलिटी बोला था। ये अपन कौन से साइड में है यार? इस, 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 इसने बुलाया इसने, हाँ। फिर क्या आ गया? लोन्स एंड एडवांसेस, और क्या आ गया बेटा जी? अदर नॉन करंट असेट। जो ऊपर के आइटम है पांच, उसमें से तीन नीचे जाते हैं। करंट इन्वेस्टमेंट ये आइटम नंबर वन बनता है, और लास्ट के दो आइटम ऊपर से ही आते हैं, short term loans and advances and other current asset. बीच का हमें एक स्टोरी याद रखने की क्या आती है, पहले होती है मेरे पास इन्वेंट्री, फिर उसको उधार में बेचा बना ट्रेड रिसीवेबल, और उससे आता है कैश। तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट आ गया। तो सीक्वेंस समझ में आ गया क्या? पीपी के बच्चे चार, पहला खुद कौन, दूसरा कौन, तीसरा कौन, चौथा कौन, इंटेंजिबल अंडर डेवलपमेंट। पक्का? ये जाने के पहले आज याद हो जाना चाहिए, और ये याद मैं कराऊंगा तो ये बैलेंस शीट लिख दीजिए पहले आप। चैन आए मेरे दिल को दुआ कीजिए, क्या हो बे सर बोलो ना क्या प्रॉब्लम है? हाँ आप लिखा ही नहीं रहे हो बे, कहाँ देख रहे हो? मुझे नको देखने का, अपन बिका हुआ माल है, एक बार बिका हुआ माल वापस नहीं बेचा जाता। लिख रहे हैं, क्या कर रहे हैं? संते इसके साथ टिश्यू पेपर लेके आया कर रहे है क्या? ये रखूंगा तो इधर खराब हो जाएगा। गुड़िया लिख लिया आपने? पूरा लिख लिया? तुम दोनों तीनों ने लिख लिया? कब? एक सॉन्ग क्यों मुजरा नको बेटा, कल से गजरे अजरे पहन के आओ, साड़ी आड़ी आओ, अत्तर बित्तर लगा के आओ, तकिए की व्यवस्था करते, थोड़ा डिम लाइट करते हैं। मुजरा करता हूं ना इधर अच्छे से करता हूं भाई, आदत है मेरे को तो। तुम गाना मैं चालू करूंगा। सर यही सॉन्ग लगा दीजिए, हम थक गए। वेरी गुड बेटा जी। वो उधर क्लाइंट आएगा, तुम थका हुआ रहेगा, तू बोलेगा पहले गाना गा <laughs> फिर मैं काम करूंगा। <laughs> क्या बोल रही है पब्लिक। भाई मेरे क्लास में गाना लगेगा सिर्फ ब्रेक में, मैं गाना नहीं लगाएगा। हाँ, तुमको बोला मैंने मस्ती कैसे करने का। क्या है बे, ऊपर करूं उसको स्क्रोल बोलते हैं बेटा, स्क्रोल करो बोलना, ठीक है? मतलब वो थोड़ा सा गलत लगता है, अनुचित लगता है बेटा। इतने में तो सिर्फ चेक करा था बच्चे किस क्वालिटी के है। भाई साहब जिनको नहीं समझा तुम बचे हुए हो। नहीं पोगो नहीं बेटा, तुम सही में बचे हुए, तुम बच्चे हो अभी तक। भाई साहब संतोष भी हंस रहा है। शैल I proceed? Please करने दो ना।
I wanted to proceed. लिख दिया क्या? Take your time, take your time, no hurries. चेहरे पर एक स्माइल मेंटेन रखो। मैं फिर दोबारा बता रहा हूँ, चेहरे पर एक स्माइल मेंटेन रखो। ऐसा कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा जब इन्फ्लुएंस होते हैं लोग तो स्माइल से होते हैं, और कौन कब कहाँ बैठा हुआ इन्फ्लुएंस हो रहा है तुम्हें पता ही नहीं है, इसलिए मुस्कुराते रहो। मुझे लगता है इस क्लास में मेरा रैपो बहुत जल्दी जमेगा। बस मुझे पहचान लोगे तो तुम्हें कभी डर नहीं लगेगा, सब everything would be fine. Shall I scroll further people? ये रहा non current assets, is that okay? ऊपर का रह गया बेटा? When did you write बेटा? When did you write? नहीं ये गुड़िया तू कब लिखी? अभी आराम करो, ध्यान करो बेटा, आंखें बंद करके। बेस्ट है एकदम का। बच्चे, you have done a great job. हाँ, मुझे लगा तू नाराज हो गया मुझसे। हाँ तुम दोनों ही। मुझे बहुत गुस्सा आया था तब। कभी मत करिए मेरे सामने हेड डाउन वगैरह। तबीयत ठीक नहीं है ना तो बाहर रहने का और तबीयत ठीक करके फिर आने का तंदुरुस्त। ये सीए कोर्स है इधर, मिलिट्री में जैसे लोग भेजते हैं ना तंदुरुस्त कर कर, वैसे भेजने का। एक आध दो दिन ठीक है यार, सही में बीमार रहे करे तो। एक नहीं किया वो बाजू वाला कैसे बीमार हो गया मुझे नहीं पता चला। एक हाथ करता है तो समझ में आता है, एक नहीं किया दूसरा बोलता चल तू भी करना, वो भी चालू हो गया। थोड़ा स्क्रॉल करूं, सर असेट नंबर 2 है, मतलब क्या बेटा? ए मोहित शर्मा, मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला, एज पर एएस 13 बोले शेड्यूल 3। ए आई शपथ मैंने नहीं बोला ऐसा, कुछ भी बोल रहा है एड़ा। शेड्यूल 3 एज पर कंपनीज एक्ट बोला है मैंने, हाँ कि नहीं? कब बोला था एएस 13 कि जो बाय खरीदना बेचना करते शेयर्स वो इन्वेस्टमेंट एज पर एएस 13 रहता है। <laughs> अरे नलायको, हुआ बेटा? ऑनलाइन वाले कितने प्यारे बच्चे होंगे ना, गाना टाइप कर रहे हैं, गाना टाइप कर रहे हैं। आजा शाम होने आई। नहीं रे, अरे मत लिखो रे ऐसे कुछ भी, मेरी लुगाई भी देख रही है उधर लेक्चर, मत करो ऐसा कुछ, कुछ भी लिखते तुम। ये नहीं हुआ क्या, लिखना फिर। तुम्हें पता चला 3 घंटे कितने बड़े होते हैं? हाँ सुनो ना रसगुल्लो, मुझे एक बात बता दो जल्दी जल्दी से। हाँ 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 हाँ, मेरे को लगा अभी थोड़ी देर में तू नाचेगा ऐसा। हे डोला रे डोला। बेचारा कैसा थका है यार, बट प्यारा क्यूट बच्चा है एकदम, थक गया था बेचारा। कोई नहीं कोई नहीं, कर लो। सभी ऐश्वर्या नहीं होती, कुछ लोगों को ऐसे ही देखने को मिलता है। तो मैं आपको ये बता रहा था यार, ये, आ, शेड्यूल 3 की बैलेंस शीट कर रहे हैं क्या अपन?
अंडी बंडी शंडी जो बात नहीं करेगा। हम शेड्यूल 3 की बैलेंस शीट कर रहे हैं क्या? वाह वाह वाह, अब, अब वापस अंडी बंडी शंडी कैंसिल, ओके, स्टे एक्टिव। मैं अभी आपको ये पूछ रहा हूं कि पहले हम इक्विटी एंड लाइबिलिटीज लिखते हैं क्या? उसमें से फर्स्ट पोर्शन क्या शेयर होल्डर्स फंड होता है क्या? उसमें से पहला वाला कौन सा होता है? दूसरा वाला, फिर टोटल आ जाती है उधर फर्स्ट वाली, है ना, मतलब वो इक्विटी का पोर्शन हो गया। फिर नॉन करंट लाइबिलिटी होती है क्या? और उसकी एक बहन भी होती है। सो नॉन करंट और करंट में कुछ सिमिलैरिटीज होती है। इधर 4 है, इधर भी 4 है, इनमें से ये एक जो है ना वो सिमिलर नहीं है। यो यो समझ में आ रहा है? ये अलग है। बाकी जो इधर लॉन्ग टर्म है वो इधर क्या बन जाता है? Short term. सो हम पहले लॉन्ग टर्म का याद करते हैं। पहला वाला लॉन्ग टर्म बोरोइंग, फिर DTL deferred tax liability, third other non current liability and other sorry long term provision. उसमें से डीटीएल नीचे नहीं आता है, बोले बाकी को लेके जाओ। तो पहला क्या बनता है? शॉर्ट टर्म बोरोइंग, फिर ट्रेड पेबल, बराबर ना? फिर केम छो थर्ड, हाँ हाँ, other current liabilities and short term provision, ट्विंग लाइबिलिटी साइड संपया झंपया। Then we go to the next part, asset side. Asset के दो बच्चे होते हैं, एक तो नॉन करंट और एक करंट। नॉन करंट में 5 बच्चे होते हैं और इधर 6 करंट में। ये जो 5 बच्चे होते हैं ना, इनमें से कितने नीचे जाते हैं? तीन। तीन नीचे गए, एग्रीड? सो ये तीन नहीं, <laughs> ये दो ही गए ना, तीन नीचे गए, ठीक है। अच्छा, तो अभी पहले एक पढ़ लेते। अरे मेरे को लगा 3 गए, नहीं गए थे। हाँ, फिर मैंने सोचा उंगलियां तो 5 ही होती, 6 नहीं होती है, तो 3 कैसे गए? फिर समझ में आया मेरे को, आया आया ध्यान में आया। पहला वाला क्या है? PPE, property plant and equipment. फिर तुमने क्या किया? फिर कौन आया? फिर कौन मांगने के लिए आया? लोन्स एंड एडवांसेस। और फिर other, other non current assets. तो मैं आपको अगर वापस बता दूं, पहला होता है प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, फिर होता है नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, फिर होता है आपका डेफर्ड टैक्स एसेट, फिर होता है लोन्स एंड एडवांसेस, और फिर होता है अदर।
Other non current asset. फिर जो इधर पांच है वो इधर छह बनते। प्लीज समझने की कोशिश करना, जब मैंने आपको इतना प्रेम से बताया तो सीक्वेंस महत्वपूर्ण है, आप सीक्वेंस को चेंज नहीं कर सकते। सो इधर पीपी नीचे नहीं आती है, फिर उधर क्या मिला था? नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, इधर क्या बनेगा? करंट इन्वेस्टमेंट, फिर इन्वेंट्री, फिर ट्रेड रिसीवेबल, फिर cash and cash equivalent. Story पता चली? पहले तुम्हारे पास इन्वेंट्री होता है, फिर वो ट्रेड रिसीवेबल में कन्वर्ट होता है, फिर आपको क्या आता है? Cash and cash equivalent. फिर ऊपर की चीजें लास्ट के दो आइटम इधर नीचे आते हैं, short term loans and advances and other current asset. बेटा जी इसका सीक्वेंस याद रखना जरूरी है। The answer is a big yes. इसका सीक्वेंस चेंज नहीं होगा, ओके? क्योंकि आप जब कभी भी कोई बैलेंस शीट निकाल कर देखेंगे, क्या बात है, very good very good, so sequence change नहीं होता है। वाह, very good, keep up the good work. I went to see this, you know where, when I saw hippopotamus, and the hippopotamus did like this, ah, and everyone clicked the photographs. And bloody damn shit, I was blaming myself. Why the hell did I come here to see a hippopotamus who is yawning? मैं मुझसे बड़ा मूर्ख कोई नहीं हो सकता। हाँ पता नहीं, अलग-अलग लोगों का शौक है, I don't know, तो बट गया था वहां पे। Yeah yeah, so it's better than that at least. Are we ready now? So we are gonna do what now? We gonna understand that what are notes to accounts. तो बेटा जी इधर बनता है एक, जल्दबाजी मत करना बेटा, अभी देखना, इधर बनता है क्या? एक। सो एक, ए, मत करो मत करो, ये जो एक है उसका हम नोट्स टू अकाउंट्स बनाते हैं कि वो एक क्या है, तो आप लिखोगे नोट, मतलब जैसे वर्किंग नोट होती है वैसे नीचे है, और उधर हम लिखेंगे शेयर कैपिटल, और शेयर कैपिटल में आएगा ऑथोराइज्ड, फिर आएगा क्या? इशूड, और इस तरीके से जैसे हमने किया था वो। Is that okay? सो बेटा जी अभी वो नहीं करना है, अभी मुझे आपको पी एंड एल अकाउंट का फॉर्मेट बताना है। किसका? तो इसका हेडिंग होता है statement of, statement of profit and loss account. सुनो ना, तुम जल्दी जल्दी नको करो, सुनते जाओ पहले। For the period, for the period, और इधर टुई हो जाता है ऐसा। शट यार मेरे को याद नहीं आ रहा है, ये पहला वाला क्या होगा? अच्छा ये पर्टिकुलर्स, फिर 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 वाओ पिल्लुड़िया, first item is what, what do you think so? Sales होता है क्या? वही सेल्स होता है ना पहला, तो सेल्स को हम इधर बोलेंगे रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। क्या बोलेंगे? Revenue from operation.
फिर to other income, other revenue नहीं, अदर इनकम, झूठी झूठी बातें नको कर। ये टोटल रेवेन्यू हो गई। से यस, बेस्ट है, मतलब गधे से गधा बच्चा इतना तो करके आएगा ही। पी एंड एल आया तो पी एंड एल के इनकम साइड में सिर्फ दो आइटम, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन और कौन सा, other income. Revenue from operation मतलब क्या, सेल्स, कॉमन सेंस, या जो डायरेक्टली रिलेटेड इनकम है वो, और बाकी क्या अदर इनकम। संतोष अभी आगे ध्यान से सुन। फोर्थ लेवल पर आता है एक्सपेंडिचर, से यस, और इस एक्सपेंडिचर के अंदर आता है एक, मैं बोलूंगा कि तुम बोलोगे, मैं बोलता हूं तो फिर तुम चुपचाप बैठकर सुनोगे। मैं बोलूंगा रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड, मतलब जो मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी होती है उसके पास होता है रॉ मटेरियल। वैसे देखा जाए तो तीन प्रकार की इन्वेंट्रीज होती है या दो प्रकार की एंटिटी होती है, ये समझ लो, एक मैन्युफैक्चरिंग वाली और एक ट्रेडिंग वाली। डीमार्ट ट्रेडिंग वाली है तो उसके पास होता है stock in trade, but Tata Motors manufacturing है तो उसके पास होता है रॉ मटेरियल। तो मैं विस्तार से और बात करूंगा, बट इन्वेंट्री आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, चार प्रकार की हो सकती है। किस, कौन, क्या, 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 क्या? इन्वेंट्री कितनी प्रकार की? चार। तो उसमें से मैंने रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड, फिर मैंने लिखा बी, चल झुट्टे, फिर मैंने लिखा purchase of stock in trade. Stock in trade और फिनिश गुड्स अलग अलग है। फिनिश गुड्स जो आप बनाते हो, स्टॉक इन ट्रेड जो आप खरीदते हो। ओके, ये वॉच आपने बनाई है क्या? ये खरीदी है ना? तो आप अगर इसको खरीद के बेचेंगे तो आप क्या बोलेंगे? Purchase of stock in trade. ये मोबाइल मैंने क्या किया है? अब ऐसा समझ लो कि मैं मोबाइल का व्यापारी हूं, तो मैं क्या बोलूंगा? Purchase of stock in trade. But जब मैं वर्ड यूज करूं फिनिश गुड्स, तो फिनिश गुड्स क्या होता है कि वो व्यक्ति जो खुद उसे बनाता है। कौन बनाता है इसको? मोबाइल को। मेरे मोबाइल को एप्पल ने बनाया, तो एप्पल इसको फिनिश गुड्स बोलेगा। मेरे लिए तो मैं ट्रेडिंग कर रहा हूं, तो ये क्या है? Stock in trade. Do you all agree? पूरी क्लास क्लियर है? तुमने जूते पहने की चप्पल बनाए कि खरीदे? स्टॉक इन ट्रेड। अगर इसका व्यवसाय करो तो तुम ये घर में जाके मेरे नाम से मत बोलना कि सर जूते चप्पल ये स्टॉक इन ट्रेड है, नहीं। अगर इसमें व्यवसाय करे तो, अगर आप इसके व्यापारी हो तो, समझे फर्क? फर्क समझे? तुम्हारे लिए नहीं है, बट किसी ने तो इसको बनाया होगा ना।
नहीं, हाँ मुझे लगा पेड़ पर उगते हैं। तो किसी ने तो इसको बनाया होगा ना जूते चप्पल को, उसके लिए क्या है? Finished goods. सो राजा बेटा जी जब मैंने इधर शब्द यूज किया purchase of stock in trade, ये बिल्कुल सही यूज किया। फिनिश्ड गुड्स आप परचेस नहीं करते हो, फिनिश्ड गुड्स आप बनाते हो। सी पर आएगा changes in inventory of work in progress, stock in trade and finish goods. तो अगर आप शब्द देखेंगे तो मैंने चार शब्द यूज किए। पहला वाला शब्द है रॉ मटेरियल, दूसरा वाला शब्द है स्टॉक इन ट्रेड, तीसरा वाला शब्द है डब्ल्यूआईपी और चौथा वाला शब्द है फिनिश गुड्स। सर ये थोड़ा सा मुश्किल जा रहा है। अरे नहीं रे, पहला वाला बता दो। ये अभी हम क्या इसको समझ रहे हैं कि याद कर रहे हैं? समझ रहे? घंटा हम याद कर रहे हैं अभी। अभी हम इसको समझ रहे हैं कि याद कर रहे हैं? पक्का याद क्यों कर रहे हैं सर? भाई साहब ये याद कर लेंगे तो पता चलेगा कि भाई ये आइटम के बारे में सिखा रहा हूं, तो दोनों में से कोई एक तो काम करना पड़ेगा ना अभी, और एग्जाम में फॉर्मेट बनाना है तो याद तो करना पड़ेगा ना। तो अभी हम समझ रहे कि याद कर रहे हैं? अच्छा, तो याद करते हैं तब ये देख लेने का कि क्या क्या चीज है, आगे मैं जाके समझाऊंगा। तू पहले सीधा बैठ जा। हम्म। तुझे नहीं भरोसा हो रहा है तो ये देख मैं ऐसे करके पढ़ाता हूं, देख कितना गंदा लग रहा हूं। <laughs> रहना एक्टिव भाई। तो मैं, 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 मैं पहले ये पूछ रहा हूं, आ, पहले क्या होता है? इनकम होती है क्या? नहीं, वही ना इनकम। तो इनकम में पहला कौन सा आइटम है? रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन। फिर बेस्ट है, टोटल आ गया एक्सपेंडिचर। एक्सपेंडिचर नो, धंधा एक मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी है और एक ट्रेडिंग वाली एंटिटी। ट्रेडिंग मतलब खरीदना बेचना, खरीदना बेचना, और मैन्युफैक्चरिंग मतलब बनाना बनाना बनाना। वो किससे बनाते हैं? Raw material. रॉ मटेरियल क्या बनता है? डब्ल्यूआईपी। और डब्ल्यूआईपी का क्या बनता है? Finish goods. सो पहले मेरे पास आया चमड़ा, चमड़े को मैंने किया पॉलिश, वर्क इन प्रोग्रेस, और उसके बाद में बन गया उसका जूता। हाँ, ये मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है। तो उसमें इन्वेंट्री हुई तीन, पहला रॉ मटेरियल, फिर वर्क इन प्रोग्रेस, फिर फिनिश गुड्स। और कुछ बच्चे खरीदते बेचते चीजों को, वो क्या हुआ? Stock in trade. कितनी इन्वेंट्री बनी? चार। उसमें से सिंपल सी बात है, पहले हम बोलेंगे रॉ मटेरियल कंज्यूम मैन्युफैक्चरिंग, फिर purchase of stock in trade, पहला क्या? फिर purchase of stock in trade, फिर हम बोलेंगे चेंजेस इन इन्वेंट्री। इन्वेंट्री कितनी है? तीन। अभी तीन क्यों? क्योंकि रॉ मटेरियल हमने ले लिया है, अभी तुम्हारे पास सिर्फ तीन है। पहला वाला क्या बोलेंगे? वर्क इन प्रोग्रेस, फिर स्टॉक इन ट्रेड। फिर इजी पीजी है क्या? देखो मैं तुमको बता रहा हूं, मैं, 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 मैं बता रहा हूं ना, आप सुनो ना। पहले, पहले मैन्युफैक्चरिंग होती है। मैन्युफैक्चरिंग में कौन क्या परचेस करता है? हाँ, इसे येड़े जैसे नहीं बोलने का, वर्क इन प्रोग्रेस बाय करते हैं। उधर raw material, raw material buy होता है ना। हलवाई क्या बाय करता है? हाँ, ऐसा नहीं बोलने का मिठाई। फिर पू-, दाबेली वाला क्या बाय करता है? पाव। वेरी गुड, रॉ मटेरियल, बराबर है कि नहीं है? और बेचता क्या है? पाव बेचता है कि दाबेली बेचता है? Finish goods. और बीच में उधर मसाला बना हुआ है, दिख रहा है क्या? ये दाबेली खाने वालों दिख रहा है क्या मसाला? वो बेचता भी नहीं है, खरीदता भी नहीं है, वर्क इन प्रोग्रेस। दिशिंग। सो कितने आइटम हुए अपने पास? पहला वाला, फिर, फिर तो उनमें से खरीदते क्या हो तुम? तो इसको ले लिया पहले हमने, रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड, ये गया। अब इसके दो आइटम बाकी है, दाबेली वापस बनानी पड़ेगी, ये भाई ने ध्यान ही नहीं दिया, पूरी क्लास दाबेली वापस बनाएगी। दाबेली वाला क्या खरीदता है, बेचता क्या है, बीच में क्या है, वो क्या है? वाह, तो जो उसने खरीदा वो रॉ मटेरियल है, ये दाबेली जो मसाला है वो क्या है? वर्क इन प्रोग्रेस। और ये जो है वो क्या है? Finish good. इन दो आइटम को बाय नहीं करते, इसको बाय करते हैं, रॉ मटेरियल को। मैं इसके बारे में बता रहा हूं, रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड पहले हम बाय करेंगे। अब ये एंटिटी तो होगी, इसमें यही बाय होता है। दूसरी एंटिटी कौन सी है? जो ट्रेडिंग करता है, जो ट्रेडिंग करता है, समझेगा नहीं? ट्रेडिंग कौन करता है? एक एग्जाम्पल, तुम यहां से कैडबरी की चॉकलेट लेके आए, लेके वो बनाता है कि खरीद के बेचता है? पक्का ना? तो यहां पर जो तुम जित-, जितने भी स्टोर से पेन खरीदोगे करोगे तो तुमको पता चल जाएगा कि वो खरीद के बेचते हैं। तो बेटा दूसरा परचेस है जो ट्रेडिंग करता है, डीमार्ट ट्रेडिंग करता है। तो फिर हमने क्या बोला? Purchase of stock in trade. तो पहले हम क्या लेते हैं? परचेस। तो तुम्हारे पास दो एंटिटी, एक मैन्युफैक्चरिंग और एक ट्रेडिंग। मैन्युफैक्चरिंग क्या बाय करता है? Raw material. तो आपका पहला लाइन क्या बनेगा? Raw material consumed. दूसरा वाला होता है जो ट्रेड करता है, तो वो क्या परचेस करेगा? Purchase of stock in trade. बराबर है? होता है रे। तीसरा आइटम सुनते हैं, चेंजेस इन इन्वेंट्री। वापस से बताओ, इतना तो समझ में आया, चेंजेस इन इन्वेंट्री। उसके अंदर तीन आइटम्स को लेने का, रॉ मटेरियल को छोड़ दो, work in progress, stock in trade, finish goods. हाय रब्बा, कहां ले जाऊं अभी तुमको? कहीं नहीं रे, इधर ही बैठो। ये है, क्या बोले तुम?
दाबेली खाने की है। तो तुम इतने जल्दी कैसे चेंज हो गए? मुझे लगा थोड़ा टाइम लगता है। इस क्लास में पता है क्या, जब भी बच्चा जुड़ता है तो पहला काम करता है कि ये फैकल्टी के इतने बच्चे हैं, ऑनलाइन में इतने, कितना पैसा कमाता रहेगा, वाह। फिर दूसरा काम, थोड़े थोड़े जैसे जैसे तुम पुराने होते जाओगे, नेक्स्ट तुम्हारे अंदर ही एक चीज आएगी कि अब इसमें से इतना पैसा वसूल करना बाकी है, चलो पार्टी मांगते हैं सर से। फिर तुम जाके बोलते हो, अरे इतना पैसा तो वसूल हो गया, गुड। ए सुन रहे हो क्या? D, employ benefit expenses. Santosh, employ benefit expenses, तेरी बात चल रही है इधर। ए, हंस क्या रही है यार, मैं मजाक थोड़ी ना उड़ा रहा हूं, उसके, उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूं मैं। सो आज से तुमको एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंस दिखा तो किसकी याद आएगी? Employ benefit expense, agreed. अब एम्प्लॉय बेनिफिट डी हो गया। ई फाइनेंस कॉस्ट, एबीसीडी में पहले ई आता है फिर एफ आता है, सीक्वेंस समझा रहा हूं। एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस, फिर फाइनेंस कॉस्ट, फिर हम एबीसीडी भूल जाएंगे और फिर आएगा ई के बाद एफ, डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन। हंस मत पागल, मैंने नहीं बनाया शेड्यूल। डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन है, और फिर लास्ट में इनको कुछ समझ में नहीं आ रहा था, E F G other cost. फिर ये टोटल आ जाएगा एक्सपेंडिचर का। फिर हम क्या कर देंगे, ये ए इनकम, ये B expense, A minus B is profit before tax. ये सुनो, जो ब्लैक में लिखा दिख रहा है तुमको, कलर दिख रहा है, उसको चार आइटम्स के बारे में समझ लेते। पहले कौन आता है? एम्प्लॉय, बराबर है, E for employ, F for finance, फिर ई एफ के बाद में हम भूल के डी तो लिया ही नहीं, फिर डेप्रिसिएशन एंड एमोर्टाइजेशन, और फिर जिसका कोई नहीं उसका अदर कॉस्ट। तो आपका भी अभी कोई नहीं है, बराबर है, टेंशन नहीं लेने का, कोई तो है अदर। पहले मुझे लास्ट के चार बताओ, मैं नहीं जा रहा आगे। Employ benefit expenses, employ benefit expenses, दूसरा हाँ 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 फाइनेंस कॉस्ट, तीसरा वाला डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन, चौथा वाला अदर कॉस्ट। बट वो ऊपर से चालू करना पड़ता है, एक मैन्युफैक्चरिंग एंटिटी है, वो क्या खरीदती, सो हम क्या बोलेंगे, रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड। फिर एक ट्रेडिंग एंटिटी, वो क्या बाय करती है, Finish goods, stock in trade. तो दूसरा आइटम क्या बना, Purchase of stock in trade. फिर तीसरा item changes in, changes in inventory. Inventory कितनी प्रकार की, तीन, work in progress, stock in trade, finish goods, changes in inventory. फिर अपना स्टोरी चालू हो जाएगा, इजी है वो, एम्प्लॉय, फाइनेंस, डेप्रिसिएशन, अदर, समझे?
लिखने का है? हाँ लिखने के लिए तो देगा मैं, पर वो बैलेंस शीट याद नहीं आ रही, बैलेंस शीट सुनना पड़ता बाबू। देख भाई एक बार करके थकने का नहीं। I am also doing it, you also do it. So, so I am asking you, मेरी वॉइस थोड़ी ऐसी आएगी, थक जाती है। I am asking you, balance sheet में फर्स्ट आइटम कौन सा है? इक्विटी एंड लायबिलिटीज है। वाओ, सो उसके अंदर first item share holders fund. कितने बच्चे इसके? दो। पहला वाला, दूसरा वाला, हाँ नॉन करंट लायबिलिटी। कितने बच्चे? पहला वाला, दूसरा वाला डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी, थर्ड वाला अदर नॉन करंट लायबिलिटीज और लॉन्ग टर्म प्रोविजन। करंट लायबिलिटी के बच्चे चार, पहला शॉर्ट टर्म बोरोइंग, फिर ट्रेड पेबल, फिर अदर करंट लायबिलिटी, फिर शॉर्ट टर्म प्रोविजन। कमीने बच्चों सीक्वेंस इंपॉर्टेंट है क्या? Yes sir. Asset, non current asset कितने बच्चे? Investment, deferred tax asset, loans and advances और अदर नॉन करंट असेट। इधर तुमको ऐसा लगा बीच में कहीं तो तंबाकू खा के बात करी? नहीं नहीं, झूठ मत बोलो, इधर लगा मेरे को, तो इसको वापस करना पड़ता। पहला पीपी, फिर long term investment, third deferred tax asset, फिर पैसे मांगने आ गए रिलेटिव, लोन्स एंड एडवांसेस, फिर अदर नॉन करंट असेट। ये स्टोरी ऐसे बनी बेटा कि एक हमारे रिलेटिव के यहाँ पर है ना रेड पड़ी। वो आदमी ना एकदम सादा घूमता था, एकदम सादा, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं घूमता, एकदम सादा घूम रहा है। फिर एक दिन भेंडी पता चला कि रेड पड़ गई इनके यहाँ पे, तो रेड पड़ गई, बोले ये गरीब आदमी के घर में रेड क्यों पड़ी? बोले ये है कि बहुत पैसा है इसके पास। फिर वो रिलेटिव भी आ गया, अरे हमें भी पैसा चाहिए। तो ये एक्चुअल स्टोरी है कि इसीलिए पहले आया टैक्स, उसके बाद में आए रिलेटिव। पहले क्या आया? टैक्स, फिर आए रिलेटिव, तो डीटीए, फिर लोन्स एंड एडवांस और फिर अदर नॉन करंट असेट। यार करंट असेट में ऊपर के भाई दो भाई नीचे आ जाते हैं, तीन भाई नीचे आते, बिल्कुल सही, तीन भाई नीचे आते हैं। पहला वाला कौन सा? करंट इन्वेस्टमेंट, फिर इन्वेंट्री, फिर, फिर कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। बोलना भाई एडिया, फिर Short term loans and advances और अदर करंट असेट। ये संतोष, तू सच्ची सच्ची बता इन सभी लोगों को, मेरे को बल्ब लगाने को आता है? अच्छा तेरे को और एक बात बता, मैं तेरे साथ दिन भर रहता हूँ, मैं कहीं पर भी जाता हूँ तो मैं किसी के साथ में भी एरोगेंटली बात करता हूँ ऐसा, और मैं डरता हूँ कि नहीं डरता हूँ? अगर मेरे को कोई कुछ बोला तो मैं क्या बोला, अरे नहीं भाई तू ठीक है तू जा, ऐसे ही बोलता हूँ ना, खा कसम ऐसे ऐसे ही बोलता हूँ कि नहीं बोलता? तो भाई मैं जब किसी को भी चिल्लाऊं, मेरे में घंटा कुछ दम नहीं है, आवाज भगवान ने एकदम भारी दी है, तो सिर्फ वही डरेगा अकेला, बाकी के सब लोग चिल रहेंगे। यार कमीना साला उसके ऊपर कुछ फर्क नहीं पड़ा, साला मोटा गेंडा साला चमड़ी ऐसी, ये बाकी की इधर की लड़की डर गई, क्या हुआ, मेरा दम है ही नहीं मेरे में, मैं बोल रहा हूँ फट्टू है मैं, अबे मेरे को बल्ब लगाने को नहीं आता है, फिर भरोसा नहीं रखना तो फिर तुम गलत आदमी से डर रहे हो, मैं इतनी बात बता रहा हूँ, बहुत गलत आदमी से डर रहे हो। क्या बोल रहे भाई, क्या बोल रहा है यार, ऐसा नहीं करने का, जो है पूरा बोलने का, ऐसा बीच में बोल के चुप नहीं बैठने का। बल्ब क्यों लगाएँगे, शुरुआत में लगता है बेटा। सो पढ़ाई करने के लिए, ठीक है। हाँ, so I am asking you, P and L का फॉर्मेट आता है क्या? पी एंड एल का फॉर्मेट कौन सा? रेवेन्यू फ्रॉम, दूसरा वाला अदर इनकम, फिर तीसरा वाला क्या बोले, टोटल रेवेन्यू, फिर एक्सपेंडिचर, रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड, नहीं नहीं तंबाकू वाली बात हो गई है, रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड, यहाँ से वापस purchase of stock in trade, changes in inventory of work in progress, stock in trade, finish good, फिर चौथा वाला नहीं, ये भी तंबाकू वाली बात हुई, एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस, हाँ, फिर डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन, फिर अदर कॉस्ट, टोटल एक्सपेंडिचर, और फिर हाँ लिखते हैं अभी भाई साहब आज है ना तुम्हारी इतनी जान निकली है ना, इतनी जान निकली है लास्ट के लेक्चर में। देखो लोग बच्चे क्या क्या बोल रहे हैं, हो गया सर लन मेरा दोनों। दूसरा, दूसरा बच्चा क्या बोल रहा है, सर टॉर्चर कब एंड होगा, सर बैठा नहीं जा रहा है। अरे यूज करो जिस पर बैठते हो, ऐसे कैसे नहीं बैठा जाएगा पागल। स्क्रोल करूँ क्या? अरे यार सर रहने दो, अब तबीयत खराब लग रही है आपकी। सर रुला दिया बोले। भाई एक बात तो समझ में आ गया, ये तीन घंटे के लेक्चर इनको ऐसे नहीं बिठा सकते, हर रोज आकर दोनों चीजें करनी पड़ेगी, ऐसे नहीं बैठेंगे ये, नहीं दर्द हो रहा है इनको अभी, बेंच फील होने लग गई है अभी, बोले उसको फील हुई है अभी, जाते वक्त जो छापा पड़ा है ना उसको मिटा के जाना। ऋषभ भाटिया बोल रहे हैं सर अब तो लग रहा है जो फाउंडेशन में था वही अच्छा था। ये मैंने टाइम ज़्यादा ले लिया क्या? पाँच अट्ठाईस तो है, साढ़े पाँच तक का तो मेरा टाइम है। नहीं बजेगा है अभी, दो मिनट और बाकी है बेटा। देखो राधे राधे, ऑफलाइन वालों जल्दी जल्दी लिखो, तुम्हें तुम्हारी अम्मा की कसम है। <laughs> सर अभी के लिए कल के लिए छोड़ दो कुछ, स्पेलिंग मिस्टेक। क्यों? साढ़े पाँच तक का टाइम है ना? कल मैंने छह बजे तक बोला। नहीं रे, वो डराने के लिए बोला था। क्या है, डराने के लिए बोला था। सर पूरी क्लास समझ में आ गई बट बल्ब नहीं आया समझ में, मुझे भी नहीं आया समझ में। Shall I scroll up? अच्छा, जाते वक्त मेरे को बाय बोल के जाएँगे, ऐसा बोला जाता है कि अगर ऐसा नहीं करे तो भूत प्रेत पीछे लग जाते हैं। पूरी क्लास बाय बोलेगी, हाँ? बाय बाय, लॉट्स ऑफ लव, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, हैप्पी रहिए। हाँ लिख लो, लिख लो, मैं लिखा रहा हूँ। अजया बाया बाया।